तो बताएँगे फादर ऑफ़ मेडिसिन कौन है? Father of medicine. Very good, सभी का आंसर सही है। हिप्पोक्रेट्स, हिप्पोक्रेट्स को फादर ऑफ़ मेडिसिन कहा जाता है। Hippocrates, Hippocrates. Father of veterinary medicine बताएँगे। पवन, मनीष, बिल्कुल रेनेटस वेजिटस, रेनेटस वेजिटस, बिल्कुल सही है। अगला बताएँगे father of veterinary science. Very good, आप इंतजार ही कर रहे थे, पहले से ही टाइप कर रखा था। साली होत्रा, साली होत्रा, विशाल, पूजा, प्रियंका, राधे श्याम। हाँ भाई, अब मैं जनरल मेडिसिन से सीधा सिस्टमिक मेडिसिन की तरफ आकर के वापस फिर जनरल की तरफ आएँगे। बताएँगे भाई चमड़े जैसी प्लेसेंटा, चमड़े जैसी प्लेसेंटा किस बीमारी का मुख्य लक्षण है? सभी का सही है, ब्रुसेलोसिस। ब्रुसेलोसिस में लेदरी प्लेसेंटा, और जिसके कारण क्या हो जाता है, एबॉर्शन हो जाता है। तो बताइए कौन सी तिमाही में, कौन से ट्राइमेस्टर में एबॉर्शन हो जाता है? महेंद्र सबसे पहले, मनीषा, रवीना, विशाल, पूजा, तीसरी तिमाही में, बिल्कुल सही है। तो बताइए लेप्टोस्पायरोसिस में कौन सी तिमाही में एबॉर्शन होता है? लेप्टोस्पायरोसिस में, लेप्टोस्पायरोसिस में बिल्कुल सही है, अंतिम तिमाही या तीसरी तिमाही में। हाँ बिल्कुल सही है राखी, अनिल। हाँ लिस्टेरियो, लिस्टेरियोसिस में बताएँगे, लिस्टेरियोसिस में हाँ सही है, एल एल बी तीन। अरे वाह, कर रखा है याद सभी ने लिस्टेरियोसिस में। विब्रियोसिस में बता देंगे, विब्रियोसिस में ये क्वेश्चन आते हैं भाई, क्या बात है, बिल्कुल। हाँ तो एक और बता दो, ट्राइकोमोनाइसिस में कौन सी तिमाही में अबॉर्शन होता है? चलो ये चीजें तो क्लियर रखनी जरूरी है वैसे। अगला क्वेश्चन पूछ रहा हूं, क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनिकम से, क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनिकम के टॉक्सिन से कौन सी बीमारी हो जाती है? क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनिक।
बोटुलिज्म, बिल्कुल सही है, बोटुलिज्म, बिल्कुल बोटुलिज्म हो जाती है। और <clears throat> बिल्कुल लिम्बर नेक डिजीज भी बोलते हैं इसको, बिल्कुल। अगला प्रश्न आप बताएँगे, हाँ फूड पॉइजनिंग भी बोलते हैं पूनम, सही है। अगला क्वेश्चन आप बताएँगे, ओवर ईटिंग डिजीज किसे कहते हैं? ओवर ईटिंग डिजीज किसे कहते हैं? बिल्कुल सभी का सही है, एंट्रोटॉक्सीमिया को ओवर ईटिंग डिजीज कहते हैं। बिल्कुल Anil, Ravi, over eating disease के। अगला प्रश्न बताएँगे आप, बिल्कुल फिडकिया भी कहते हैं इसको, पल्पी किडनी डिजीज भी कहते हैं इसको, हाँ एप्सिलॉन टॉक्सिन से होता है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, आपको याद है। अगला बताएँगे आप, चांदनी रोग किसे कहते हैं? चांदनी रोग, चांदनी रोग किस बीमारी को कहते हैं? अरे वाह, टिटेनस को कहते हैं, सही है भाई, किसको कहते हैं? टिटेनस को कहते हैं, बिल्कुल सही है। अगला बताएँगे आप, अलर, हाँ अलर्क रोग किसे कहते हैं? अलर्क रोग, अलर्क रोग, बिल्कुल रेबीज को कहते हैं, बिल्कुल सही है, रेबीज को कहते हैं, बिल्कुल रेबीज को कहते हैं। अगला प्रश्न बताएँगे, घोड़ों में होने वाली संक्रामक घातक जूनोटिक बीमारी कौन सी है जिनके कारण घोड़ों को मौत के घाट उतार दिया जाता है? बिल्कुल महेंद्र, बिल्कुल सही है, हाँ, जिसके कारण घोड़ों को यूथेनेसिया दे दी दिया जाता है, ग्लैंडर बीमारी है, सही है, ग्लैंडर। और ग्लैंडर किस बैक्टीरिया से होती है? ग्लैंडर किस जीवाणु से होती है? हाँ रतन सही है, मेलियोमाइसिस मेलियाई, माता दीन सही है, हाँ मेलियोमाइसिस मेलियाई। अगला प्रश्न बताएँगे, क्लोस्ट्रीडियम ग्राम पॉजिटिव जीवाणु है या फिर नेगेटिव है? इतना सही क्वेश्चन है, क्लोस्ट्रीडियम पॉजिटिव है या नेगेटिव है? बिल्कुल सही है, ग्राम पॉजिटिव है, सभी का सही है, मोनू, पूर्ण, हेमंत। अगला बताएँगे, हाँ नेक्स्ट बताएँगे, क्लोस्ट्रीडियम स्पोर बनाता है या नहीं बनाता है? स्पोर फॉर्मिंग है या नॉन स्पोर फॉर्मिंग है? बिल्कुल बनाता है, यस यस, सभी का बिल्कुल बनाता है, बिल्कुल बनाता है, सभी का सही है। तो अगला क्वेश्चन बताएँगे, कौन सी स्टेन द्वारा ग्राम पॉजिटिव नेगेटिव को डिफ्रेंशिएट किया जाता है? कौन सी स्टेन है, मुख्य जो स्टेन है वो कौन सी स्टेन है जिससे, बिल्कुल ग्राम स्टेन तो है, ग्राम स्टेनिंग से तो हम उसको ग्राम पॉजिटिव नेगेटिव करते हैं, बिल्कुल क्रिस्टल वायलेट, कौन सी? क्रिस्टल वायलेट।
क्रिस्टल वायलेट जो डाई होती है, क्रिस्टल वायलेट जो डाई होती है, इससे स्टेन करते हैं। अगला बताएँगे आप हाँ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया कौन से कलर के होते हैं? स्टेन करने के बाद क्या वो कलर ले लेते हैं क्रिस्टल वायलेट का? नहीं लेते, इसलिए नहीं लेते, इसलिए सेफ्रेनिन का कलर आता है, उनके रेड रेड वाला कलर आता है। तो जो हाँ पॉजिटिव वाला तो कि, किस कलर का होता है? ये तो हो जाता है बैंगनी, और नेगेटिव वाला बैक्टीरिया हो जाता है कौन सा? लाल। <clears throat> लाल। अगला प्रश्न बताएँगे, एक एरोबिक बैक्टीरिया बता दो जो वायवीय जीवाणु हो जिसके लिए ऑक्सीजन आवश्यक हो। बिल्कुल हाँ बिल्कुल सही है। टीबी का जो बैक्टीरिया होता है, ट्यूबरक्यूलस बैक्टीरिया, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबर, हाँ बिल्कुल सही है, माइकोबैक्टीरियम जो है ये वायवीय परिस्थितियों में रहता है ये जीवाणु, यानी एरोबिक बैक्टीरिया है। अगला बताएँगे, मैं कुछ बैक्टीरिया की स्ट्रक्चर बताता हूँ, वो किस प्रकार के बैक्टीरिया है ये बताइए, ये किस प्रकार का जीवाणु है? अगर हम इस, हाँ बिल्कुल सही है, कोकस। अब हम एक है इसलिए इसको कोकाई बोल देंगे, हैं, बहुत सारे हों तो इनको कोकस बोल देते हैं। हाँ भाई, अगला बताएँगे आप, अगर ये इस तरह से जुड़ जाए ये कोकाई तो इसको क्या बोलते हैं? एक रेखा में जुड़ जाए तो उसको क्या बोलते हैं? स्ट्रेप्टोकोकस। स्ट्रेप्टोकोकस। अगर ये गोलाणु या ये कोकस इस तरह से अंगूर के गुच्छे जैसी संरचना बना लें तो इसको बोलते हैं स्टेफाइलोकोकस। स्टेफाइलोकोकस। अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए ये तो हो गया अंगूर के गुच्छे की तरह, ये एक रेखा में हो गया, इसको स्ट्रेप्टोकोकस बोलते हैं। अगर मान लीजिए ये इस तरह से कोमा शेप हो, कोमा शेप बैक्टीरिया हो, तो उस कोमा शेप स्ट्रक्चर वाले बैक्टीरिया को क्या कहते हैं? बिल्कुल सही है, विब्रियो को बोलते हैं, विब्रियो। जैसे हैजे का जो बैक्टीरिया होता है विब्रियो कोलरी, वो कोमा शेप होता है। अगर मान लीजिए इस तरह से कोई बैक्टीरिया हो छड़के आकार का, उसको क्या बोलते हैं? बेसिलस बोलते हैं, बेसिलस। जैसे एंथ्रेक्स का जो बैक्टीरिया है ऐसा होता है, हैजा का बैक्टीरिया इस तरह का होता है। स्टेफाइलोकोकस जो मेस्टेटिस पैदा करता है, स्किन के ऊपर रहता है बैक्टीरिया, ये इस तरह से अंगूर के गुच्छे के समान रहता है। भाई आवाज कैसे नहीं आ रही? सभी को नहीं आ रही क्या आवाज?
हाँ भाई रवीना, आवाज़ आपकी कोई प्रॉब्लम होगी नेटवर्क की? हाँ भाई, हाँ बेसिलस, बिल्कुल बेसिलस जो बैक्टीरिया होता है इस तरह से छड़ाकार होता है। अगला प्रश्न मैं पूछ रहा हूं आपसे, ये तो हमने कुछ स्ट्रक्चर्स देख ली, आकृति। अगला प्रश्न पूछ रहा हूं, बताइए जब पता है कि बीमारी का उपचार नहीं हो सकता फिर भी हम उस रोगी की उम्र को बढ़ाने के लिए उपचार करते हैं या फिर उसको टेम्परेरी रिलीफ देने के लिए जो इलाज करते हैं उसको कहते हैं, आगे आंसर, उस उस प्रकार के उपचार को क्या कहते हैं? बिल्कुल सही है, पैलिएटिव ट्रीटमेंट कहते हैं। बिल्कुल सभी का सही है, पैलिएटिव ट्रीटमेंट कहते हैं। अगला प्रश्न मैं पूछ रहा हूं आपसे, नेक्स्ट है कि यदि किसी बीमारी किसी बीमारी के कारण किसी पशु की मृत्यु लगभग निश्चित हो, यानी किसी उपचार से ठीक नहीं किया जा सके, तो इस प्रकार की प्रोग्नोसिस को, प्रोग्नोसिस का मतलब होता है किसी बीमारी का पूर्वानुमान लगाना, बिल्कुल सही है, हाँ पूर्वानुमान लगाना, तो इस प्रकार की प्रोग्नोसिस को कहते हैं ग्रेव या पुअर, वेरी पुअर प्रोग्नोसिस कहते हैं कि किसी बीमारी का उपचार करने पर वो बिल्कुल ठीक होने की संभावना न के बराबर हो या नहीं हो, तो उसको बोलते हैं ग्रेव या पुअर। अगर मान लीजिए फेवरेबल है तो उपचार के बाद बीमारी ठीक होने के चांसेस हैं। हाँ अगला प्रश्न बताऊंगा, आपसे पूछ रहा हूँ कि अगर मान लीजिए कोई संक्रामक जो इन्फेक्शियस पार्टिकल है, संक्रामक रोग कारक है, वो शरीर में प्रवेश करता है और शरीर में प्रवेश करने से लेकर के बीमारी के प्रथम लक्षण प्रकट होने का बीच का समय, बिल्कुल सही है भाई महेंद्र, इंक्यूबेशन पीरियड कहलाता है। यानी संक्रामक रोग कारक के घुसने से लेकर के बीमारी के प्रथम लक्षण के प्रकट होने के बीच का समय कहलाता है इंक्यूबेशन पीरियड। बहुत अच्छी बात है। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी बीमारी के गुजर जाने के बाद अगर शरीर में कोई संरचनात्मक परिवर्तन रह जाए, स्ट्रक्चरल चेंज रह जाए, बिल्कुल सभी का सही है, उसको क्या बोलते हैं? उसको सिक्वेली बोलते हैं, सिक्वेली, बिल्कुल उसको सिक्वेली बोलते हैं। जैसे ब्रुसेलोसिस में सिक्वेली होती है, हाइग्रोमा यानी जोड़ों पर लटकती हुई सूजन, और कैनाइन डिस्टेम्पर के अंदर, हाँ सभी का सही है, कैनाइन डिस्टेम्पर के अंदर सिक्वेली होती है, बिल्कुल हार्ड पैड डिजीज। जिस जिस स्पीड से मैं बोलता हूँ उससे कहीं ज़्यादा स्पीड से बच्चे आंसर लिख देते हैं, इसलिए मेरे को उस हिसाब से मेंटेन करना पड़ता है। कुछ बच्चों की तैयारी थोड़ी वीक रहती है, लेकिन वो इस चीज़ की का तनाव बिल्कुल नहीं ले, हाँ हाँ उसका तनाव नहीं ले।
पूर्णमल पोडोडर्मेटाइटिस होती है, लेकिन पोडोडर्मेटाइटिस को आप अलग जगह काम में लोगे, है तो आप जिस जिस किसी को इस फ्लो में अगर परेशानी होती है, वो यूट्यूब पर हम डाल देते हैं इस वीडियो को, आराम से देख करके। सभी का दिमाग एक जैसा नहीं होता। जिस तरह से कमेंट के फ्लो होते हैं, उसी हिसाब से मेरी स्पीड बढ़ जाती है। तो आप बिल्कुल भी टेंशन नहीं लें कि आपको अगर समय लग रहा है तो वहाँ तो काफ़ी समय लगता है। एग्ज़ाम के अंदर आपको काफ़ी समय दिया जाता है एक क्वेश्चन पर, इतना कम समय विद इन सेकेंड्स तो यहाँ पर हो रहा है। लेकिन अगर इस फ्लो को कोई मेंटेन कर रहा है तो फिर इससे बढ़िया बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है। हाँ भाई, हार्ड पैड किसकी है? हाँ, इसको कोरिया बोलते हैं भाई। जो कैनाइन डिस्टेम्पर के बाद कुत्ते के पैर के तलवे मोटे हो जाते हैं, फाइब्रस हो जाते हैं, तो क्या बोलते हैं? कोरिया बोलते हैं। इसको बोलते हैं कोरिया। अगला प्रश्न पूछ रहा हूं मैं आपसे, बताइए बिना प्रयोगशाला की जांच के किसी बीमारी का डायग्नोसिस करना या अनुमान लगाना किस प्रकार का डायग्नोसिस है? बिना प्रयोगशाला की, बिल्कुल सही है, सोलह चौवालीस। हाँ मनीष सही है, टेंटेटिव डायग्नोसिस, बिल्कुल टेंटेटिव डायग्नोसिस है वो। अगर मान लीजिए हम किसी समूह का एक साथ किसी सैंपल लेकर के कोई और हम जांच करें, उस जांच को क्या कहते हैं? बिल्कुल सही है, हर्ड। जैसे ब्रूसेलोसिस में हर्ड डायग्नोसिस की जाती है, ब्रूसेलोसिस में कौन सी की जाती है? Herd diagnosis, herd diagnosis, herd diagnosis की जाती है। अगला पूछ रहा हूं, कंफर्मेटरी जो डायग्नोसिस है उसका आ, वो किस आधार पर किया जाता है? वो किया जाता है प्रयोगशाला की जांच के आधार पर, हाँ, लेबोरेटरी टेस्ट के आधार पर। बिल्कुल सही है, प्रयोगशाला की जांच के आधार पर कंफर्मेटरी डायग्नोसिस किया जाता है। अगर मान लीजिए मैं पेल्पेट करूं, पेल्पेट का मतलब होता है टटोलना, हाथों की अंगुलियों से स्पर्श करके और टटोला जाता है किसी अंग को तो उसको बोलते हैं पेल्पेशन, हाथों की उंगलियों से स्पर्श करके। तो अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, पेल्पेशन से किस किस का पता लगता है? मैं ऑप्शन दे रहा हूं आपको, दर्द का पता चलता है, सूजन का पता चलता है और तापमान का पता चलता है, और बताइए इनका पता चलता है या सभी का पता चलता है? चौथा ऑप्शन है सभी, ऑल। अरे वाह, यानी पेल्पेशन से दर्द का यानी पेन का, सूजन का, तापमान का, इनका सबका पता चलता है, टटोलने से महसूस होता है। अगला, अगर हम किसी अंग को बजा बजा करके उसकी साउंड सुन के अगर हम डायग्नोसिस करते हैं उसको क्या बोलते हैं? परकशन बोलते हैं। भाई महेंद्र बहुत अच्छी स्पीड है, उसको बोलते हैं परकशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? परकशन बोलते हैं। अगर मान लीजिए हम, हाँ आगे सभी के आंसर परकशन। अगर हम स्टेथोस्कोप की सहायता से किसी आवाज, किसी अंग की आवाजें सुनते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? बिल्कुल सभी का सही है, ऑस्कल्टेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टेथोस्कोप की सहायता से। स्टेथोस्कोप सभी जानते हैं, इस तरह का एक उपकरण होता है, इस तरह का ये रिसीवर होता है और ये कानों में, ये कानों में लगाए जाते हैं, ये ईयरपीस होते हैं और इससे ट्यूब के अंदर वैक्यूम होती है यानी निर्वात होती है और यहाँ से जो साउंड रिसीव करता है ये उनको यहाँ एम्पलीफाई कर दिया जाता है, आवर्धित कर दिया जाता है और तेज आवाज़ को कानों तक पहुंचाया जाता है। इसको बोलते हैं इस उपकरण को स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप, इस स्टेथोस्कोप को फोनेंडोस्कोप भी कहते हैं। इसका आजकल मॉडिफाइड रूप है फोनेंडोस्कोप। फोनेंडोस्कोप यानी फोन का मतलब होता है आवाज, फोनेंडोस्कोप। और इसकी खोज की थी रेने लेनेक ने। बिल्कुल सही है आशा, रेने लेनेक ने इसकी खोज की थी। हाँ भाई, अगला मैं आपसे पूछ रहा हूँ, हाथों की मुट्ठी बना करके, है बिल्कुल अजय का आंसर आ गया। मुट्ठी बना करके आंतरिक अंगों को महसूस करना, दबा दबा करके, उसको क्या बोलते हैं? बिल्कुल सभी का सही है राखी, बेलोटमेंट। दुष्यंत, बेलोटमेंट, बेलोटमेंट। अगला क्वेश्चन बताएंगे आप, चरचराहट की आवाज यानी क्रिपिटेटिंग साउंड किस बीमारी में आती है? चरचराहट यानी क्रिपिटेटिंग साउंड, क्रिपिटेटिंग साउंड किस बीमारी में आती है? बिल्कुल सही है, बीक्यू में आती है भाई। अगला प्रश्न है, चपचपाहट की आवाज, चपचपाहट यानी बिल्कुल एफएमडी में आती है चपचपाहट यानी स्मैकिंग। स्मैकिंग साउंड किस में आती है? एफएमडी में आती है भाई, एफएमडी में, बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन बताएंगे आप, गॉड ऑफ हीलिंग कौन है? गॉड ऑफ हीलिंग कौन है? गॉड ऑफ हीलिंग बिल्कुल सभी का सही है, अपोलो। अपोलो नामक जो भगवान है, अपोलो नामक भगवान को गॉड ऑफ हीलिंग कहा जाता है, हीलिंग का देवता कहा जाता है। अगला बताइए, शहद जैसी मवाद, शहद जैसी मवाद किस बीमारी में बनती है? गुड मॉर्निंग लक्ष्मीकांत। शहद जैसी मवाद, हम्म बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, ये जो, हाँ हाँ, जो ये एक्टिनोबैसिलोसिस और एक्टिनोमाइकोसिस है उसमें ज्यादा तो ये बनती है, हाँ हाँ, एक्टिनोमाइकोसिस के अंदर ज्यादा बनती है, यानी लम्फीजा, लम्फीजा। देखिए एक क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है कि एक्टिनोबैसिलोसिस को क्या कहते हैं, उसको वुडन टंग कहते हैं और एक्टिनोमाइकोसिस को कहते हैं लम्फीजा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
तो अगला प्रश्न आप बताएँगे। हाँ भाई, एक्टिनोबैसिलोसिस को वुडन टंग कहते हैं। एक्टिनोबैसिलोसिस में जीभ यानी कोमल ऊतक कठोर ऊतक में बदल जाती है, इसको टिम्बर टंग भी कहते हैं, लकड़ी जैसी कठोर जीभ हो जाती है। और दोनों ही बीमारियाँ जो है वो नुकीले चारे से होती हैं, इन्फेक्शन होने से, चोट लगने से वहाँ से बैक्टीरिया घुस जाता है। घुसने के बाद जैसे लम्फीजिया में तो क्या होता है, जबड़े की हड्डी होती है उसमें ऑस्टियोमाइलाइटिस हो जाता है, यानी जबड़े की हड्डी गल जाती है वो, हाँ बिल्कुल रेप फंगस डिजीज कहते हैं एक्टिनोमाइकोसिस को, और उसको गला देता है, यानी हार्ड टिश्यू सॉफ्ट टिश्यू में बदल जाता है। और दोनों में पशु चारा नहीं चर पाता, दोनों ही क्रोनिक बीमारियाँ हैं, एक्टिनोमाइकोसिस और एक्टिनोबैसिलोसिस। एक्टिनोमाइकोसिस होता है हाँ एक्टिनोमाइसिस बोविस से, जो कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होता है। एक्टिनोबैसिलोसिस जो होता है वो एक्टिनोबैसिलस लेग्निसेराई से होता है और वो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है। बिल्कुल सही है, सल्फर के कणों बिल्कुल ग्रेन्यूल्स से इसकी जांच की जाती है, सही बात है भाई। हाँ आयोडीन जो है इसके ट्रीटमेंट में देते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताएंगे। हाँ भाई, सिस्टाइटिस अगर हो रहा है, मान लो सिस्टाइटिस, सिस्टाइटिस, तो बताइए ये किसकी सूजन है? पहले तो बताइए सिस्टाइटिस किसकी सूजन है? बिल्कुल यूरिनरी ब्लैडर की सूजन को क्या कहते हैं? सिस्टाइटिस। तो सिस्टाइटिस की कंडीशन में जो डॉग है वो बिच की तरह यूरिनेशन करता है। यूरिनेशन को बोलते हैं मिक्चुरेशन, मूत्रण या मूत्र त्याग करने की क्रिया को बोलते हैं मिक्चुरेशन, मिक्चुरेशन बोलते हैं मूत्र त्याग करने की क्रिया को। हाँ बिल्कुल, अरे वाह महेंद्र कैसे लिखा है, कुटिया, कुटिया थोड़ी है, कुतिया है भैया। हाँ भाई, अगला बताएंगे एचएस बीमारी किस में ज्यादा होती है, कौन सी प्रजाति में एचएस बीमारी ज्यादा होती है? बिल्कुल रोहितास का आंसर आ गया, बफेलो में ज्यादा होती है। अगला टिटेनस बीमारी किस में ज्यादा होती है? टिटेनस बीमारी किस में ज्यादा होती है? सभी का सही है, हॉर्स में ज्यादा होती है। सींग का कैंसर किस में ज्यादा होता है? सींग का कैंसर किस प्रजाति, किस ब्रीड के अंदर ज्यादा होता है? बिल्कुल सभी का सही है, कांकरेज में ज्यादा होता है। हाँ भाई, पथरी किस में ज्यादा होती है? बताइए पथरी किस में ज्यादा होती है? बिल्कुल सही है, नागौरी बैल में होती है। हाँ भाई, आंख का कैंसर किस में ज्यादा होता है? आंख का कैंसर किस में ज्यादा होता है? बिल्कुल हरफोर्ड, हरफोर्ड जो कैटल है, जो कि विदेशी एक, हाँ विदेशी नस्ल है हरफोर्ड, बिल्कुल सही है। राखी, पूजा, पूनम, मोनू। नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताएंगे। हम्म हरफोर्ड में ज्यादा होता है।
हाँ सही है भाई। बताइए सर्रा की क्रोनिक अवस्था किसमें पाई जाती है? सर्रा क्रोनिक अवस्था में किसमें पाया जाता है? सर्रा की क्रोनिक अवस्था किसमें पाई जाती है? बिल्कुल सभी का सही है, कैमल। कैमल ऊंट, ऊंट के अंदर सर्रा की क्रोनिक अवस्था पाई जाती है। अगला प्रश्न बताएंगे, एफएमडी किसमें ज्यादा होती है? एफएमडी है गाय, भैंस, भेड़, बकरी। गाय, भैंस, भेड़ और बकरी। बताइए इनमें से बताइए। बिल्कुल सही है, काऊ के अंदर एफएमडी या कैटल या गोवंश प्राणियों में ज़्यादा होती है। अगला बताएंगे, रिंडर पेस्ट किसमें ज़्यादा होती है? आजकल तो खैर नहीं होती, होती थी, किसमें ज़्यादा होती थी रिंडर पेस्ट? हाँ, इसको काऊ में ज़्यादा होती है, यानी कैटल प्लेग भी कहते हैं इसको। रिंडर पेस्ट को पशु माता या कैटल प्लेग भी कहते हैं। अगला बताएंगे आप, downer cow syndrome, downer cow syndrome किसमें ज़्यादा होता है? बिल्कुल कौन सी ब्रीड में ज़्यादा होता है? एचएफ के अंदर डाउनर काउ सिंड्रोम ज़्यादा होता है। हाँ भाई, मिल्क फीवर किस आ, हाँ मिल्क फीवर किस विदेशी नस्ल में ज़्यादा होता है? मिल्क फीवर बिल्कुल सही है, जर्सी के अंदर ज़्यादा होता है। हाँ भाई, मिल्क फीवर किस में ज़्यादा होता है? जर्सी में। कोलिक किस में ज़्यादा होता है? कोलिक, कोलिक किस में ज़्यादा होता है? हाँ सभी का सही है, हाँ घोड़े में कोलिक ज़्यादा होता है। अगला, गूज स्टेपिंग किस विटामिन की कमी से होता है? गूज स्टेपिंग बिल्कुल विटामिन बी फाइव यानी पेंटाथेनिक एसिड की कमी से गूज स्टेपिंग होता है। बिल्कुल पिग में होता है, सुअर में होता है। एक पोर्साइन स्ट्रेस सिंड्रोम भी होता है, वो भी हाँ सुअर में होता है। बताइए, हाँ घोड़े द्वारा बार बार पेट पर लात मारना और मुड़ करके देखना फ्लैंक की तरफ किस बीमारी का सिम्टम है? हाँ वेरी गुड, कोलिक का सिम्टम है। किसका सिम्टम है? कोलिक का सिम्टम है। हाँ बताइए, हाँ, सीता भाटी कोलिक का सिम्टम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब गाय का टेम्परेचर सब नॉर्मल हो जाता है यानी डाउन हो जाता है, गाय लेट जाती है, मेंढक की तरह बैठती है, हाँ जिसको हम क्रीपर अवस्था भी कह सकते हैं, या एस आकृति में बैठती है, बिल्कुल लगभग सभी का सही है। कौन सी बीमारी में? मिल्क फीवर, मिल्क फीवर। तो नेक्स्ट बताएंगे आप, कीटोसिस किस नस्ल में ज़्यादा होता है? कीटोसिस किस में ज़्यादा होता है? कीटोसिस बिल्कुल रोहितास गरेंसी, जो गरेंसी नस्ल की जो गाय है में क्या ज़्यादा होता है? हाँ सही है, कीटोसिस ज़्यादा होता है। अगला प्रश्न बताएंगे, मैस्टाइटिस किस में ज़्यादा होता है? मैस्टाइटिस, मैस्टाइटिस किस में ज़्यादा होता है?
बिल्कुल एग्जोटिक में। आप तो एग्जोटिक बोल सकते हो। एग्जोटिक यानी विदेशी नस्लों में मैस्टाइटिस ज़्यादा होता है या क्रॉस ब्रीड में ज़्यादा होता है। अगला एक बीमारी है प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया। ये किस बीमारी का नाम है और किसमें होती है? प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया किसकी बीमारी है? बिल्कुल भेड़ की है, सभी का सही है। बिल्कुल सही है, विशाल, रवि, राखी, विष्णु, पूजा, रोहितास, दीपक, लोकेश। ये है भेड़ की बीमारी है, प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया, और इस कीटोसिस को बोलते हैं। बिल्कुल सही है, कीटोसिस को क्या बोलते हैं? भेड़ में प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया बोलते हैं। अगला प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं, एंथ्रेक्स रोग किसमें ज्यादा होता है? एंथ्रेक्स रोग किसमें ज्यादा होता है? बिल्कुल एंथ्रेक्स रोग भेड़ में ज्यादा होता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? वूल सॉर्टर्स डिजीज कहते हैं। सर्वाधिक मृत्यु भी भेड़ की होती है, डेथ भी भेड़ की होती है सबसे ज्यादा। बिल्कुल वूल सॉर्टर्स डिजीज कहते हैं इसको। मृत्यु भी मैक्सिमम होती है किसकी? सीप की। हाँ भाई, अगला प्रश्न, बिल्कुल हाइट पोटर्स डिजीज कहते हैं, कॉज डिजीज कहते हैं, मैं भी पूछ ही लूंगा आपसे। हाँ, एस्कोली टेस्ट किस बीमारी के लिए किया जाता है? एस्कोली टेस्ट, एस्कोली टेस्ट किसके लिए किया जाता है? बिल्कुल सही है, एंथ्रेक्स के लिए। एंथ्रेक्स के जीवाणु की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? एंथ्रेक्स के जीवाणु की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? बिल्कुल सही है, रॉबर्ट कोच ने की थी, इसलिए इस बीमारी को कोच डिजीज कहते हैं। देखिए मैं थोड़ा बता देता हूं एंथ्रेक्स के बारे में। एंथ्रेक्स बहुत ही घातक बीमारी है, घातक बीमारी है, इसलिए हाँ इस बीमारी के जो जो बैक्टीरिया है जिसको बोलते हैं बेसिलस एंथ्रेसिस, जो कि एक ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होता है, इसका उपयोग किसके रूप में, हाँ बोल बोलो, बिल्कुल समझ गया दीपक, जैविक हथियार के रूप में इसका उपयोग किया जा सकता है या गया था। दूसरी बात, रॉबर्ट कोच ने इस बैक्टीरिया को खोजा था और एंथ्रेक्स जो वर्ड बना है एंथ्राकोस से बना है, एंथ्राकोस से बना है। एंथ्राकोस का मतलब होता है कोयला, यानी इसमें घाव के जो हाँ किनारे जो होते हैं वो ब्लैक पड़ जाते हैं, काले हो जाते हैं, इसलिए इसको एंथ्रेक्स बोलते हैं। आपको पता होगा एंथ्रासाइट एक कोयले की एक किस्म होती है, चार प्रकार का कोयला होता है, एंथ्रासाइट, बिटुमिन, लिग्नाइट, पीट। थोड़ा खनिजों की तरफ भी ध्यान दे लेना आप, हाँ वन से भी प्रश्न आएंगे आपके। तो सबसे अच्छा होता है एंथ्रासाइट, तो एंथ्राकोस यानी ब्लैक।
इसमें क्या है, डेथ हो जाती है बहुत ही जल्दी, पर एक्यूट अवस्था में इसमें डेथ हो जाती है और इसका बैक्टीरिया स्पोर बना करके वर्षों तक जमीन के अंदर पड़ा रहता है। तो इस बीमारी के बैक्टीरिया की खोज कोच ने की थी, इसलिए इसको कोच डिजीज भी कहा जाता है। अब इसको वूल सॉर्टर्स डिजीज भी कहते हैं, इसको हाइड पॉटर्स डिजीज भी कहते हैं। वूल सॉर्टर्स डिजीज इसलिए कहते हैं क्योंकि जो ऊन को काटते थे भेड़ के शरीर पर, हाँ ऊन का आवरण क्या कहलाता है भाई? ऊन का आवरण फ्लीस कहलाता है, सही है। इसको चार बोन डिजीज भी कहते हैं, है बहुत ही घातक बीमारी है। चार बोन मतलब चार हड्डियां रह जाती हैं एक तरह से। हाँ, इसको कालपुली कहते हैं, इसको फांसी भी कहते हैं, यानी जिसके हो गया यानी एक तरह से फांसी लगी। रैग पिकर्स यानी कचरे उठाने वालों का रोग भी बोलते हैं इसको। हाँ, पहले जो चमड़े चमड़े का काम करते थे उन लोगों में ये बीमारी ज़्यादा हो जाती थी, इसलिए इसको, हाँ बिल्कुल सही है। तो बताइए मैकफेडेन रिएक्शन किसके लिए की जाती है? अब आपको आता है बिल्कुल, तिल्ली बुखार, जहरी बुखार, जह, बिल्कुल सही है। हाँ, एंथ्रेक्स के लिए किया जाता है, बिल्कुल सही है, एंथ्रेक्स के लिए। एंथ्रेक्स से जो पशु मरता है उसको क्या कर देते हैं, या तो पाँच से छः फीट गहरे गड्ढे में दफना देते हैं, उसको बरी कर देते हैं, साथ में हाँ चूना और ये डाल करके, और डिसइंफेक्शन किया जाता है। हाँ, बिल्कुल सही है। हाँ, पोस्टमार्टम नहीं करते हैं। हाँ बिल्कुल, प्राकृतिक छिद्रों से, हाँ बिना जमा हुआ। राइगर मोर्टिस का और बता दो, का मतलब आपको बहुत, हाँ बिल्कुल राइगर मोर्टिस बिल्कुल नहीं होती। अगला बताएंगे आप, चलो मैं प्रश्न ही पूछता हूँ, आप तो ज़्यादा ही ज्ञानी है। ट्रांसपोर्ट फीवर किसको बोलते हैं? क्योंकि जब मैं बोलता हूँ बहुत सारे आंसर आप बिना ही काम दे देते हो। हाँ, एचएस को बोलते हैं, बिल्कुल सही है, एचएस को ट्रांसपोर्ट फीवर बोलते हैं। अगला बताएंगे आप, अगला बताएंगे <clears throat> भैंस के ऊपरी श्वसन तंत्र का, भैंस के ऊपरी श्वसन तंत्र का का हाँ जो जीवाणु है, प्राकृतिक आवासित जीवाणु है, नेचुरल हैबिटेंट है, प्राकृतिक आवासित जीवाणु कौन सा है? कौन सा है भाई? बिल्कुल पूर्णमल का आ गया पीएम यानी पास्चुरेला मल्टोसिडा। बताइए ग्राम पॉजिटिव है कि नेगेटिव है? ग्राम नेगेटिव है। एला एला नेगेटिव है, अधिकांश जो एला है वो कैसे हैं? ग्राम नेगेटिव जीवाणु है। बताइए यूनिपोलर है या बाइपोलर जीवाणु है?
बिल्कुल सही है, बाईपोलर जीवाणु है, बाईपोलर बैक्टीरिया है, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताएँगे आप, क्रिसमस बीमारी किसको बोलते हैं? क्रिसमस डिजीज। अरे वाह रोहितास, रट रखा है बिल्कुल। टिटेनस को बोलते हैं, सभी ने रट रखा है। माल्टा बुखार किसे कहते हैं? माल्टा बुखार, अरे क्या बात है, ब्रुसेलोसिस को बोलते हैं। हाँ भाई, अगला बताएँगे आप, हाँ, टिम्बर टंग किसे कहते हैं? टिम्बर टंग, बिल्कुल एक्टिनोबैसिलोसिस को बोलते हैं टिम्बर टंग, या जिसको हम वुडन टंग भी कह रहे थे अभी। अगला बताएँगे, भारत में सबसे ज्यादा मैस्टाइटिस किस बैक्टीरिया से होती है? भारत में सर्वाधिक मैस्टाइटिस पैदा करने वाला बैक्टीरिया कौन सा है? स्टेफाइलोकोकस, बिल्कुल सही है, स्टेफाइलोकोकस, स्टेप नहीं स्टेफाइलोकोकस। देखिए ये बैक्टीरिया है, सामान्यतः स्किन पर पाया जाता है, हमारी स्किन पर भी पाया जाता है। हाँ, जानवरों को रेगुलर नहलाने से, सफाई करने से ये बैक्टीरिया खत्म हो जाता है। अगला बताएँगे समर मैस्टाइटिस। समर मैस्टाइटिस किस बैक्टीरिया से होती है? बिल्कुल सही है, बिल्कुल मातादीन, हाँ रोहिता, सीपी, राखी, रवीना, पूजा, कॉर्नी बैक्टीरियम से। किससे होती है? कॉर्नी बैक्टीरियम से समर मैस्टाइटिस होती है। कॉर्नी बैक्टीरियम से क्या होती है? समर मैस्टाइटिस होती है। अगला बताएँ, हाँ बिल्कुल नीले कलर का दूध आता है, अरे वाह। अगला बताएँगे, हाँ भाई, <clears throat> एक लाभदायक बैक्टीरिया का नाम बता दो, लाभदायक जीवाणु का नाम बता दो, एक जीवाणु जो लाभदायक है। हाँ, रूमन के बैक्टीरिया, हाँ अरे वाह, लैक्टोबैसिलस बता दिया। वैसे जो हाँ, सहजीवी जीवाणु है पशुओं के रूमन के अंदर, जो कि सेलुलोज का डाइजेशन करते हैं, सेलुलोज का सहजीवी पाचन करते हैं, ये सभी बैक्टीरिया। ई कोलाई कौन बोल रहा है भाई? ई कोलाई तो हानिकारक है। ई कोलाई जो बैक्टीरिया होता है, एस्चेरिचिया कोलाई, ये तो हानिकारक है, ग्राम नेगेटिव है, हाँ, डायरिया करता है, ये तो एंट्राइटिस करता है। हाँ भाई, तो जो रूमिनोकोकस है या फिर कई सेलुलोज को पचाने वाले बैक्टीरिया है पशुओं में, वो सभी क्या होते हैं? लाभदायक जीवाणु होते हैं। और हानिकारक जीवाणु वो होते हैं जो कोई बीमारी पैदा करते हैं। अगला प्रश्न बताएँगे, आफरा, आफरा जो बीमारी है वो क्लिनिकल मेडिसिन की है या फिर प्रिवेंटिव मेडिसिन की है? आफरा या टिम्पेनी क्लिनिकल की है, बिल्कुल सही है। हाँ भाई, कीटोसिस जो बीमारी है वो क्लिनिकल की है या प्रिवेंटिव की है? वेरी गुड, क्लिनिकल की है। तो एंथ्रेक्स किसकी है, क्लिनिकल की है या प्रिवेंटिव की है? एंथ्रेक्स बीमारी।
प्रिवेंटिव की है भाई। एंथ्रेक्स बीमारी यानी देखिए रोगों का वर्गीकरण है, उसके अंदर रोगों को हाँ रोगों को उत्पत्ति के आधार पर बांटा गया है, संक्रामक और असंक्रामक। संक्रामक रोग वे होते हैं जो एक जीव से दूसरे जीव में फैलते हैं, उन्हें संक्रामक कहते हैं, और वे रोग जो एक जीव से दूसरे जीव में नहीं फैलते उन्हें असंक्रामक या नॉन कम्युनिकेबल डिजीज कहते हैं। तो आप एक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज का उदाहरण बताएँगे। एक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज मोनोपोनिया। एक असंक्रामक रोग का नाम बताओ। बिल्कुल सही है, कीटोसिस, मेस्टाइटिस समझ गया, मिल्क फीवर, हाँ कैंसर है, बिल्कुल डायबिटीज है, जो एक से दूसरे में नहीं लगते हैं उनको बोलते हैं असंक्रामक रोग। ऐसे रोग जो एक से दूसरे में लग जाते हैं उनको कम्युनिकेबल डिजीज कहते हैं। जैसे जितनी भी, हाँ टीबी है, बिल्कुल सही है, हाँ रेबीज, हाँ ये ये कम्युनिकेबल है। और वे बीमारियाँ जो मनुष्य से पशु में तथा पशु से मनुष्य में लग जाती है उन्हें क्या कहते हैं? बिल्कुल सोलह चौवालीस, बिल्कुल दुष्यंत, जूनोटिक बीमारी कहते हैं। क्या बोलते हैं उनको? जूनोटिक बीमारी कहते हैं, उनको जूनोटिक बीमारी कहते हैं। आप चार जूनोटिक बीमारियों के शॉर्ट में उदाहरण बताएँगे। चार जूनोटिक बीमारियाँ बताइए। Bird flu, rabies, TB, brucellosis आ गई भाई, चार आ गई। बिल्कुल आप एक दूसरे के कमेंटों पर भी ध्यान दिया करो, इससे भी नॉलेज मिलती है। अगले ने, पड़ोसी ने क्या कहा है। हाँ भाई दुष्यंत, हाँ भाई बहुत अच्छी बात है, जूनोटिक बीमारियाँ। हाँ अगला प्रश्न बताएँगे आप। हाँ वे बीमारियाँ जो किसी क्षेत्र में इस तरह से फैलती है, इस तरह से, इस तरह से फैलती है, उसको क्या बोलते हैं? बिल्कुल सही है, स्पोर्डिक बीमारी कहते हैं। क्या बोलते हैं? स्पोर्डिक बीमारी कहते हैं। इस तरह से फैलती है छितरी छितरी अवस्था में, किसी के फिर दूर, थोड़ा दूर, थोड़ा दूर, यानी सभी पशुओं में नहीं होती। एक दो उदाहरण बताएँगे स्पोर्डिक बीमारी के। स्पोर्डिक बीमारी के एक दो एग्जाम्पल बताइए। हाँ बिल्कुल सही है, मिल्क फीवर और टिटेनस। हाँ मिल्क फीवर और टिटेनस। अगला बताएँगे आप, जीवित ऊतक की, जीवित ऊतक की सूक्ष्मदर्शीय जांच क्या कहलाती है? जीवित ऊतक की माइक्रोस्कोपिक, हाँ बायोप्सी, सूक्ष्मदर्शीय जांच। हाँ किस बीमारी के लिए करते हैं भाई ये? किस बीमारी के लिए जीवित ऊतक की सूक्ष्मदर्शीय जांच करते हैं? सही है सभी का, कैंसर। अगला प्रश्न बताएँगे, रेक्टल पिंच बायोप्सी किसके लिए करते हैं? रेक्टल पिंच बायोप्सी, किस बीमारी के लिए करते हैं? बिल्कुल बिल्कुल पैरा ट्यूबरकुलोसिस जिसको बोलते हैं हम, जोन्स डिजीज, जोहनीज बीमारी या जोन्स डिजीज। हाँ, इसके लिए क्या करते हैं? बिल्कुल रेक्टल पिंच बायोप्सी कहते हैं, यानी रेक्टम में हाथ दे करके थोड़ा सा टिश्यू ले लेते हैं म्यूकस का और उसकी एग्जामिनेशन करते हैं। हाँ भाई, एसिड फास्ट बैक्टीरिया का उदाहरण बताओ। एसिड फास्ट बैक्टीरिया का उदाहरण बताओ। तो ये मनीष, जो टीबी का बैक्टीरिया, हाँ बिल्कुल, हाँ हाँ बताइए बताइए। हाँ बिल्कुल सही है, माइकोबैक्टीरियम जो है वो एसिड फास्ट जीवाणु होता है, माइकोबैक्टीरियम, बिल्कुल माइकोबैक्टीरियम एसिड फास्ट बैक्टीरिया होता है। यानी ये ना तो ग्राम नेगेटिव होता है ना ग्राम पॉजिटिव होता है, एक अलग ही डाई आती है जिसको झील नीलसन डाई कहते हैं, उससे इसकी स्टेनिंग की जाती है, तो उस स्टेन को एसिड फास्ट स्टेनिंग कहते हैं। तो अगला प्रश्न आप बताएँगे, पर्ल डिजीज किसको बोलते हैं? पर्ल डिजीज, पर्ल डिजीज किसको बोलते हैं? बिल्कुल टीबी को पर्ल डिजीज कहते हैं, यानी मोतियों का रोग कहते हैं, क्योंकि फेफड़ों में नेक्रोसिस होने के कारण नेक्रोसिस की जगह कैल्शियम की जो जमा हो जाता है और गांठें बन जाती है और वो एक्सरे के अंदर मोती के दानों जैसी, बाजरे के दानों के समान या मोटी इस प्रकार के दिखाई देते हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? पर्ल्स डिजीज कहते हैं, पर्ल डिजीज कहते हैं। क्षय रोग भी बोलते हैं इसको, इसको ग्रेट वाइट प्लेग भी बोलते हैं टीबी को। टीबी एक जूनोटिक बीमारी होती है जो बीमार और कमजोर गाय होती हैं उनसे मनुष्य में, बिल्कुल रिफाम्सिन क्या है इसकी ड्रग ऑफ चॉइस है। हाँ भाई, हाँ, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से, सांस से संक्रमण होता है, संपर्क से, खांसी से, इस तरह से इसका संपर्क, हाँ बिल्कुल। और मनुष्य में ये कच्चा दूध यानी अनपाश्चुरेट अनपाश्चुराइज्ड जो मिल्क होता है, अपाश्चुरीकृत दूध होता है, यानी उबला हुआ जो दूध नहीं होता है या कच्चा दूध होता है या मीट से, उनसे फैलती है। बिल्कुल मोंटेक्स टेस्ट करते हैं इसमें, सही है भाई, ट्यूबरक्यूलिन टेस्ट भी करते हैं इसमें, हाँ ठीक है। अरे वाह रे, अरे वाह रे शेरो, हाँ किसी को आने भी दोगे कि तुम ही आ जाओगे सारे स्थानों पे? अगला प्रश्न बताओ आप। हाँ नेक्स्ट, किस किस बीमारी में, किस बीमारी में किडनी फेल होने से डेथ होती है? किडनी फेल होने से या सेप्टिसीमिक शॉक, सेप्टिसीमिक शॉक के कारण मृत्यु होती है। बिल्कुल सही है, एंथ्रेक्स के अंदर, एंथ्रेक्स के अंदर किडनी फेल होने से या सेप्टिसीमिक शॉक से मृत्यु होती है। अगला बताएँगे, जीवाणु में किस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है, सत्तर एस या अस्सी एस? बताइए बैक्टीरिया के अंदर किस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है? बिल्कुल सेवेंटी एस राइबोसोम किसमें पाया जाता है? जीवाणु। चूंकि हम जानते हैं जीवाणु की कोशिका कैसी होती है, प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है।
प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है। प्रोकैरियोटिक कोशिका है तो इसमें सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है। अगला बताएँगे जीवाणु की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? जीवाणु की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? जीवाणु की कोशिका भित्ति पेप्टाइडोग्लाइकेन। फास्फोलिपिड कौन बता रहा है भाई? पेप्टाइडोग्लाइकेन की है। पेप्टाइडोग्लाइकेन। हाँ भाई, कोशिका भित्ति की बात हो रही है, भित्ति मतलब सेल वॉल, सेल वॉल। हाँ अगला प्रश्न बताएँगे। हाँ जीवाणु में श्वसन का कार्य कौन सा कोशिकांग करता है? जीवाणु में श्वसन यानी रेस्पिरेशन का कार्य कौन सा कोशिकांग करता है? मीसोसोम, बिल्कुल सही है, मीसोसोम एक मीसोसोम। देखिए इस तरह से बैक्टीरिया की सेल होती है। बैक्टीरिया की सेल में सबसे बाहरी आवरण होता है ये सेल वॉल, क्योंकि जीवाणु को हम पादप जगत में रखते हैं क्योंकि इसमें क्या पाया जाता है, इसमें सेल वॉल पाई जाती है। और ये होती है सेल मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली। जीवाणु की कोशिका में इस तरह से एक अविकसित केंद्रक पाया जाता है जिसमें कोई केंद्रक, हाँ केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती। इसको बोलते हैं केंद्रकाभ या न्यूक्लियोइड, न्यूक्लियोइड कहते हैं। हाँ और ये जो इसकी जो कोशिका झिल्ली है ये इस तरह के वलन बना लेती है, इसको बोलते हैं मीसोसोम, जो माइटोकॉन्ड्रिया की तरह कार्य करता है, मीसोसोम। और जीवाणु की कोशिका में एक इस तरह से क्या पाया जाता है, वृत्ताकार डीएनए पाया जाता है, इसको बोलते हैं बिल्कुल प्लाज्मिड बोलते हैं। बैक्टीरिया की सेल के अंदर इस तरह से कुछ संरचना पाई जाती है लंबी सी, इसको कहते हैं, हाँ भाई पिलाई भी कहते हैं, फ्लैजिला भी कह सकते हैं बिल्कुल। हाँ बड़ी संरचना को फ्लैजिला कहते हैं और जो छोटी छोटी संरचनाएँ होती हैं इनको पिलाई कहते हैं या सीलिया। अच्छा इधर लिखूं, चलो भाई, चलो भाई साइड में लिखो। अरे वाह तेरे को बड़ी, हाँ भाई अगला बताएँगे आप, ऐसी बीमारी जो भविष्य में पैदा हो सकती हो उसको क्या बोलते हैं? जो भविष्य में पैदा हो सकती है यानी संभावना है भविष्य में, क्या बोलते हैं? इमर्जिंग। सही है भाई महेंद्र, सही है, इमर्जिंग डिजीज कहते हैं। ऐसी बीमारी जो भविष्य में पैदा हो सकती है उसको बोलते हैं इमर्जिंग डिजीज। ऐसी बीमारी जो विदेश से आई हो, बिल्कुल भेड़ में जो लूपिंग इल है इसका उदाहरण है, भेड़ में लूपिंग इल, लूपिंग इल। विदेशी बीमारी क्या कहलाती है? ऐसी बीमारी जो विदेश से आई हो एग्जोटिक कहलाती है। एग्जोटिक का एक उदाहरण दोगे आप? एग्जोटिक बीमारी का एक उदाहरण दोगे? बिल्कुल सही है, अफ्रीकन हॉर्स सिकनेस। इस अफ्रीकन हॉर्स सिकनेस का एक नाम और बताओगे आप?
अफ्रीकन हॉर्स सिकनेस को क्या कहते हैं? बिल्कुल इक्वाइन प्लेग या घोड़ों का प्लेग कहते हैं। अरे अजय बावड़े, फारसी इसको नहीं बोलते, फारसी तो कैलेंडर को बोलते हैं। हाँ हाँ अफ्रीकन हॉर्स सिकनेस इसको कहते हैं इक्वाइन इक्वाइन प्लेग। हाँ भाई, अगला प्रश्न मैं पूछ रहा हूँ एक इक्वाइन डिस्टेम्पर होता है, इक्वाइन डिस्टेम्पर, इक्वाइन डिस्टेम्पर बताएँगे किस बीमारी को कहते हैं? इक्वाइन डिस्टेम्पर, बिल्कुल भाई स्ट्रेंगल, स्ट्रेंगल जो बीमारी होती है उसको इक्वाइन डिस्टेम्पर कहते हैं। बहुत अच्छी बात है, स्ट्रेंगल को ही बोलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताइए। हाँ, व्हील्स डिजीज किसको बोलते हैं? व्हील्स डिजीज, हाँ यंग हॉर्स की है, बिल्कुल रोहितास आ गया आंसर आपका, बिल्कुल लेप्टोस्पायरोसिस को व्हील्स डिजीज कहते हैं। हाँ भाई, एक प्रश्न और पूछ रहा हूँ, मेनिंजियो एनसेफेलाइटिस किसमें होता है? मेनिंजियो एनसेफेलाइटिस, मेनिंजियो, हाँ साइलेज डिजीज या लिस्टेरियोसिस में होता है। यानी मेनिंजेज यानी मस्तिष्क की जो झिल्लियां होती है, ड्यूरामेटर, एरेक्नोइड, पाइमेटर। जैसे ये ब्रेन है, ये मान लीजिए ब्रेन है, ब्रेन की सूजन को हम बोलते हैं एनसेफेलाइटिस। और ब्रेन के चारों तरफ तीन झिल्लियां पाई जाती हैं जिनको हम मेनिंजेज या मस्तिष्क की झिल्लियां कहते हैं। और इनका क्रम होता है सबसे बाहरी बाहर ड्यूरामीटर, बीच वाली एरेक्नोइड और ये पाइमीटर, डी ए पी। तो तीन झिल्लियां, इन झिल्लियों में सूजन को बोलते हैं मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस। और ब्रेन की सूजन को कहते हैं एनसेफेलाइटिस। इसमें क्या होता है, मेनिंजियो एनसेफेलाइटिस यानी ब्रेन की सूजन भी आती है, मस्तिष्क की झिल्लियों भी सूजन आती है। और इस बीमारी को यानी सर्किलिंग डिजीज भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, गोल गोल घूमने के कारण क्या बोलते हैं, सर्किलिंग डिजीज कहते हैं। एक सर्किलिंग डिजीज गिड को भी कहते हैं। ये साइलेज सिकनेस होती है, यानी जो संक्रमित साइलेज है उसके खाने से ये बीमारी हो जाती है। हाँ हाँ, तो चूहों से ये बीमारी फैलती है। कौन सी, लिस्टेरियोसिस। लिस्टेरियोसिस या सर्कलिंग डिजीज किससे होती है? रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा बता ही दिया था आपको। हाँ बिल्कुल सही है। हाँ थर्ड ट्राइमेस्टर में अबॉर्शन। हाँ अगला प्रश्न आप बताएंगे, वह बीमारी जो लंबे समय तक चलती है, लंबे समय तक चलती है, उसको, उस बीमारी को क्या कहते हैं?
सही है भाई मनीष कटारा। हाँ, क्रॉनिक बीमारी कहते हैं, क्रॉनिक बीमारी जो लंबे समय तक चलती है उसको क्या बोलते हैं? क्रॉनिक बीमारी कहते हैं। ऐसी बीमारी जो बहुत कम समय के लिए तुरंत हो जाए, बहुत कम समय के लिए जो हो तो क्या बोलते हैं? पर एक्यूट, यानी घंटों का मामला हो, पर एक्यूट, पर एक्यूट बोलते हैं, बहुत ही कम समय के लिए। ऐसी बीमारी जो पशुओं में हो और बहुत ही छोटे क्षेत्र में हो, बहुत छोटे क्षेत्र में, पशुओं में बहुत छोटे क्षेत्र में हो, उस बीमारी को क्या बोलते हैं? हाँ, एंजूटिक बीमारी कहते हैं। क्या बोलते हैं? एंजूटिक, बहुत छोटे क्षेत्र। ये पेंजूटिक कौन लिख रहा है बावड़ा? एंजूटिक, एंजूटिक। नेक्स्ट है, हाँ, ऐसी बीमारी जो वर्ल्ड वाइड हो, बहुत बड़े क्षेत्र में हो और पशुओं में हो, आ, या फिर एनिमल्स में हो, हाँ बिल्कुल पेंजूटिक बोलते हैं उसको। पेन का मतलब होता है काफी बड़ा क्षेत्र, पेन वर्ड बना है पेंजिया से, पेन का मतलब होता है काफी, हाँ बिल्कुल पेंजूटिक बोलते हैं। हाँ भाई, अगला प्रश्न आप बताएंगे, पशु, हाँ पशुओं में बहुत बड़े क्षेत्र में होने वाली बीमारी, पशुओं में बहुत बड़े क्षेत्र में होने वाली बीमारी क्या कहलाती है? एपिजूटिक, एपिजूटिक, बिल्कुल एपिजूटिक कहलाती है। अगला प्रश्न बताएंगे, हाँ ऐसी बीमारी जो अपने ही देश में हुई हो, अपने ही देश में, अपने ही देश में, यानी देसी बीमारी को क्या कहते हैं? इंडिजिनस बीमारी कहते हैं, जो इंडिया में ही हुई हो, तो उसका उदाहरण और बता दो आप इंडिजिनस डिजीज का। बिल्कुल सही है, टीबी इसका एक एग्जाम्पल है। टीबी जो बीमारी है हमारे देश में ही उत्पन्न हुई है। अगला बताएंगे, ऐसी बीमारी इसमें सीमेंट जैसे दस्त या गोबर, सीमेंट जैसा गोबर, बिल्कुल साल्मोनेलोसिस। साल्मोनेलोसिस बीमारी की बताऊं मैं खास बात आपको, ये साल्मोनेला बैक्टीरिया मल में पाया जाता है, गोबर में पाया जाता है, बीट में पाया जाता है। ये बड़ी आंत के अंदर तीन बैक्टीरिया होते हैं, एक तो इकोलाई और एक प्रोटियस और एक साल्मोनेला। इनका जब हम ओरल रूट से किसी भी जानवर के अंदर संक्रमण हो जाता है, यानी जिसको बोलते हैं faeco oral route, faeco oral route से जब संपर्क होता है, यानी जब बैक्टीरिया या तो दूध से या खाने से, अनपाश्चराइज्ड मिल्क से, किसी से भी अगर मान लीजिए ओरली चला जाता है तो डायरिया हो जाता है।
कच्चे अंडे खाने से अंडों के ऊपर जब बरसात के दिन होते हैं तो चूँकि नमी ज़्यादा होती है, नमी के अंदर बैक्टीरिया और जो फंगस है वो ज़्यादा पनपते हैं। नमी भी होती है, साथ ही साथ टेम्परेचर भी होता है। और उस कंडीशन में बिल्कुल हाँ साल्मोनेला टाइफी, पैराटाइफी, इसको आंतरिक बुखार भी कहते हैं साल्मोनेलोसिस को, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया बिल्कुल। अरे वाह रे, अरे वाह रे, हाँ, अरे डबलिन वबलिन तो याद मत रखे, और याद रख ले। अगली बीमारी, हाँ अगला प्रश्न है, बताइए, हाँ बताइए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉक फीवर किसको बोलते हैं? रॉक फीवर, रॉक फीवर किस बीमारी को बोलते हैं? <laughs> ब्रुसेलोसिस को बोलते हैं। हाँ रॉक फीवर बोलते हैं ब्रुसेलोसिस को, ब्रुसेलोसिस को बोलते हैं भाई रॉक फीवर। अगला प्रश्न बताएँगे आप, जिब्राल्टर फीवर किसको बोलते हैं? जिब्राल्टर फीवर, देखिए ये अगर मान लीजिए किसी को इतने टफ नाम याद नहीं है तो टेंशन लेने की भी आवश्यकता नहीं है। इसमें इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूँ, अंडुलेंट फीवर, अंडुलेंट फीवर यानी लहरदार बुखार, इस तरह से बुखार चढ़ा उतरा चढ़ा उतरा इस तरह से होता है इसमें। लहरदार बुखार, ये नाम जो है इसका इंपॉर्टेंट है, लहरदार बुखार मनुष्य के अंदर पैदा करता है ये। हाँ भाई, हाँ माल्टा फीवर बिल्कुल सही है, माल्टा फीवर भी कहते हैं ब्रुसेलोसिस को। हाँ इसको मेडिटेरियन फीवर भी कहते हैं, इसको बैंक्स डिजीज भी कहते हैं, बैंक्स डिजीज भी कहते हैं, बैंक्स रोग। इसको संक्रामक गर्भपात भी बोलते हैं, संक्रामक गर्भपात भी बोलते हैं ब्रुसेलोसिस को, गर्भपात। तो जो बैंक्स साइंटिस्ट ने इसकी खोज की थी इसलिए इसको हाँ बैंक्स डिजीज भी कहते हैं, बिल्कुल कॉन्टेजियस एबॉर्शन भी इसको कहते हैं। अगला प्रश्न बताएँगे आप, कीचड़ बुखार किस रोग को कहते हैं? कीचड़ बुखार, लेप्टोस्पायरोसिस, बिल्कुल सही है, लेप्टो, इसको मड फीवर भी बोलते हैं, इसको हाँ कीचड़ बुखार भी बोलते हैं लेप्टोस्पायरोसिस को। लेप्टोस्पायरोसिस को बताइए, लेप्टोस्पायरोसिस का संक्रमण किससे होता है? सांस से, दूध से, मूत्र से और मल से। बिल्कुल स्टटगार्ट भी बोलते हैं, यूरिन से, बिल्कुल यूरिन से। अगला बताएँगे, कैनाइन टाइफस किस बीमारी को कहते हैं? कैनाइन टाइफस, कैनाइन टाइफस बिल्कुल सही है मनीष कुमार सैनी, लेप्टोस्पायरोसिस को ही कैनाइन टाइफस बोलते हैं, बिल्कुल एकदम। तो बताएँगे आप, हाँ लेप्टोस्पायरा जो बैक्टीरिया है वो ग्राम नेगेटिव है या पॉजिटिव है?
नेगेटिव, नेगेटिव। और एक्टिनोबैसिलस लिग्निसेराई जो बैक्टीरिया होता है, एक्टिनोबैसिलस लिग्निसेराई, वो नेगेटिव है या पॉजिटिव? अरे मनीष गलत है, नेगेटिव ही है वो भी। हाँ सही है सभी का, नेगेटिव, नेगेटिव, बिल्कुल सही है, नेगेटिव है। अगला प्रश्न बताएँगे, अंतःकोशिकीय जीवाणु कौन सा होता है? अंतःकोशिकीय जीवाणु कौन सा बैक्टीरिया इंट्रासेलुलर है, यानी सेल के अंदर रहता है? बिल्कुल ब्रूसेला। अरे बेबेसिया बैक्टीरिया है ही नहीं भाई, बैक्टीरिया की बात हो रही है, बेबेसिया तो प्रोटोजोआ है। ब्रूसेला बैक्टीरिया बिल्कुल सही है। ब्रूसेला जो बैक्टीरिया होता है, ब्रूसेला, वो कैसा होता है? अंतःकोशिकीय। बताइए ब्रूसेला मेलिटेंसिस जो बैक्टीरिया होता है, ब्रूसेला मेलिटेंसिस, वो किस किस में ब्रुसेलोसिस करता है? ब्रूसेला मेलिटेंसिस बिल्कुल सही है, वो भेड़ बकरी के अंदर करता है, सीप गोट के अंदर करता है। हाँ भाई। और ब्रूसेला एबॉर्टस किसमें करता है? ब्रूसेला एबॉर्टस जो बीमारी करता है वो किसमें करता है? हाँ बिल्कुल, सीबी का मतलब हो गया कैटल बफेलो, बिल्कुल मैं समझ गया आपको। अगला प्रश्न बताएँगे, लंबी दूरी, लंबी दूरी तय करने के बाद, थकान के बाद, बहुत ज्यादा थकान के बाद, अरे वाह, एच एस पहले ही आंसर दे दिया। हाँ हाँ, एच एस बिल्कुल बताएँगे। हाँ, एच एस में डेथ किस कारण होती है? नाविक बुखार कहते हैं इसको। एच एस के अंदर जो, हाँ बिल्कुल हाइपोक्सिया के कारण मृत्यु हो जाती है। हाँ भाई सही है, क्योंकि जो, हाँ क्योंकि गले में सूजन आती है, घर घर की आवाज आती है, एक तरह से, हाँ सांस में समस्या आती है, ऊपरी श्वसन तंत्र का जो ये मैं, हाँ पशुशाला का रोग किसको बोलते हैं? स्टोकियार्ड डिजीज किसको बोलते हैं? पशुशाला का योग किस रोग किसको बोलते हैं? बिल्कुल सही है। हाँ अगला बताएँगे, स्वाइन हैंडलर्स डिजीज यानी सुअर पालकों का रोग कौन सा है? सुअर पालकों का रोग बिल्कुल लेप्टोस्पायरोसिस को बोलते हैं स्वाइन हैंडलर्स डिजीज। हाँ भाई बहुत अच्छी बात है। अगला प्रश्न बताएँगे आप। हाँ आ, जो एंट्रोटॉक्सीमिया होता है यानी फिडकिया, फिडकिया की डायग्नोसिस कैसे करेंगे? फिडकिया की डायग्नोसिस बताएँगे आप कैसे करेंगे? बिल्कुल मूत्र में ग्लूकोज की उपस्थिति, फिडकिया, मूत्र में ग्लूकोज की उपस्थिति।
मैं आज जो भी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ बैक्टीरियल डिजीज तक ही पूछ रहा हूँ ज़्यादातर, क्योंकि हम वायरल डिजीज अगली, अगले सेशन में लेंगे। तो मूत्र में ग्लूकोज की उपस्थिति जो है ये फिडकिया का टेस्ट है, डायग्नोस्टिक टेस्ट है। अगली बीमारी आप बताएँगे, ये प्रोग्राम एन बी सी पी ये किस किस बीमारी के लिए चलाया गया है? N B C P programme किससे संबंधित है? बिल्कुल ब्रुसेलोसिस को। इसकी फुल फॉर्म होती है national brucellosis control programme N B C P. ये जो बीमारी है ब्रुसेला, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताएँगे, काफ, हाँ, काफ फूड वैक्सीन जो होती है वो कितनी उम्र में लगाई जाती है? बचपन का टीका, काफ फूड वैक्सीन कितनी उम्र में लगाई जाती है? बिल्कुल बछड़ी में लगाई जाती है, चार से बारह माह में। हाँ, कम से कम चार महीने की बछड़ी बच्चियाँ होनी चाहिए। हाँ भाई, ये जीवन में एक ही बार लगाई जाती है, जीवन में एक ही बार लगाई जाती है। और ये ब्रुसेला बिल्कुल सही है, बिल्कुल जीवन में एक ही बार लगाई जाती है। दो एम एल इसकी डोज रहती है। बचपन का टीका, कॉटन स्ट्रेन 19। अरे आप लोग तो ज्ञानी हो गए भाई, कॉटन स्ट्रेन 19। हाँ विनय मीणा बिल्कुल सही है। हाँ, नर मादा दोनों में ही होती है। हाँ, नर में बीमारी तो दोनों में होती है, नर में ऑर्काइटिस हो जाता है, एक व्यावसायिक रोग है ये। हाँ हाँ, और नर में शुक्र जनन की क्रिया भी बाधित हो जाती है, इसलिए व्यावसायिक रोग है, पशु चिकित्सा कर्मियों में ये ज्यादा होता है। बिल्कुल टीका मादा में ही लगता है, सही है, वैक्सीन ओनली मादा में लगती है, veterinary डॉक्टर्स बिल्कुल सही है। LSA में भी लगेगी वही बीमारी, LSA में क्यों नहीं लगेगी, तू डॉक्टर के लगा रहा है दीपक। अंडुलेंट फीवर बोलते हैं, कभी चढ़ता कभी। चलो इसकी इसकी जो ड्रग है, ड्रग ऑफ चॉइस क्या है ब्रुसेलोसिस की जानवरों में? ड्रग ऑफ चॉइस बता दो चलो। बिल्कुल ऑक्सी है, ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन। हाँ हाँ, ये ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम। बिल्कुल टेन एम एल मत लिखो आप, एम जी पर के जी में लिखो अगर डोज लिख रहे हो तो। एम एल तो आप, हाँ चालीस एम एल भी लगती है ऑक्सी तो। हाँ बिल्कुल ten M G पर के जी बॉडी वेट इसमें लगाते हैं। हाँ भाई, कौन सी शर्करा के कारण इसका जो बैक्टीरिया है वो प्लेसेंटा पर वृद्धि करता है? रोहितास का तो आंसर भी आ गया, एरिथ्रिटोल जो शर्करा होती है चार चार कार्बन वाली के कारण इसका, हाँ सही है, सभी का सही है, इरिथ्रिटोल शर्करा के कारण। बताइए, हाँ इसकी जो सिक्वेली क्या है ब्रुसेलोसिस की सिक्वेली बताइए।
बिल्कुल हाइग्रोमा, सही है, हाइग्रोमा है इसकी। हाँ अगला बताइए, जो फिड़किया होता है एंट्रोटॉक्सीमिया, उसमें बूस्टर कितने दिन बाद लगाते हैं? फिड़किया यानी एंट्रोटॉक्सीमिया जो वैक्सीन है, बूस्टर कितने दिन बाद लगाते हैं? चौदह दिन बाद लगाते हैं। क्या डोज रहती है इसकी वैक्सीन की? जो क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस टाइप डी जो एंटीटॉक्सिन होता है उसकी डोज रेट बताओ। बिल्कुल सही है, ढाई एम एल, दो पॉइंट पाँच एम एल। हाँ भाई, अगला बताएंगे आप, धनुष टंकार या धनुष बाय किस बीमारी को कहते हैं? धनुष टंकार, धनुष बाय, धनुष बाय। हाँ, इस बीमारी में कौन सा टॉक्सिन निकलता है? इस बीमारी में कौन सा टॉक्सिन निक, आ, कौन सा टॉक्सिन निकलता है इस बीमारी में? टिटेनोस्पाज्मिन। आसान है, टाइप भी कर दिया पूरा, टिटेनोस्पाज्मिन और टिटेनोलाइसिन। बिल्कुल आप शॉर्ट में भी कर सकते हो, ठीक है। टिटेनोस्पाज्मिन, टिटेनोस्पाज्मिन और टिटेनोलाइसिन, टिटेनोलाइसिन। देखिए टिटेनस जो बैक्टीरिया है वो कहाँ से फैलता है? इसके स्पोर कई वर्षों तक मिट्टी में रहते हैं। जंग लगा हुआ जो लोहा होता है या फिर घोड़े की लीद होती है, गोबर होता है, इनसे घाव के अंदर, अब घाव भी कौन सा, जो डीप वुंड होता है उसके अंदर ये बैक्टीरिया घुस जाते हैं और वहां पर अवायवीय परिस्थितियां मिलने के कारण ये बैक्टीरिया पनप जाते हैं। जो क्लोस्ट्रीडियम की ज़्यादातर जो बीमारियां हैं वो अवायवीय परिस्थितियों के कारण, एनारोबिक कंडीशंस के कारण ही डेवलप होती है। आपको पता होगा जब भेड़ बकरी ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट युक्त जो आहार खा लेती है उस कारण ओवर ईटिंग डिजीज या जिसको फिड़किया बोलते हैं, एंट्रोटॉक्सीमिया, वो होता है। क्योंकि बैक्टीरिया को अंदर ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, ऑक्सीजन जब नहीं मिल पाती तो वो बहुत तेजी से ग्रोथ करता है, तेजी से ग्रोथ करके और बहुत सारे टॉक्सिन्स निकालता है। तो इसमें भी यही होता है, बिल्कुल। हाँ, तो अब मुझे बताइए कौन सी बीमारी में मैसेटर पेशी ज़्यादा प्रभावित होती है? मैसेटर पेशी, जो जबड़े की पेशी को हम मैसेटर मसल बोलते हैं। हाँ, टिटेनस में। और इसके कारण इसको क्या, कौन सी बीमारी कहते हैं? मैसेटर प्रभावित होती है इसलिए इसको कौन सी बीमारी, लॉक जा डिजीज कहते हैं। सही बात है सीपी, हाँ लॉक जा डिजीज कहते हैं, बिल्कुल। लॉक का चित्र भी भेज दिया, लॉक जा डिजीज कहते हैं इसको, इसको हाँ टिटेनस को। अगला प्रश्न बताएंगे, पाइका से ग्रसित जो पशु होता है उसमें कौन सी बीमारी होने की संभावना ज्यादा होती है? कौन सी जीवाणु जनित बीमारी होने की संभावना पाइका वाले पशु में ज्यादा होती है? पाइका वाले पशु में, अरे वाह पीपीएच, पीपीएच क्या लिख रहे हो, पीपीएच, हाँ बोटुलिज्म, कौन सी बोटुलिज्म?
बोटुलिज्म, मैं जीवाणु जनित बोल रहा हूँ भाई। पाइका से जो ग्रसित पशु है उसमें बोटुलिज्म, हाँ बोटुलिज्म, क्योंकि आपको पता है बोटुलिज्म बीमारी होती है, क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनिकम सड़ी गली चीजों को खाने से। देखिए पाइका होएगा फास्फोरस की कमी से, जब फास्फोरस की कमी होएगी तो पशु अखाद्य वस्तुओं को खाएगा, जिसको एलोट्रोफेजिया जो है इसको आप पाइका कह सकते हो। और पाइका के अंदर जब वो सड़ी गली चीजें खा लेगा और पेट में एक सड़ी गली चीजें जाएंगी तो ये क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम जो बैक्टीरिया होता है, यानी एक तरह से फूड पॉइजनिंग हो जाएगी, ये टॉक्सिन्स निकालेगा जिससे पैरालिसिस होगा। इस बीमारी को लोइन डिजीज भी कहते हैं, इसको लिम्बर नेक डिजीज भी कहते हैं। हाँ, इस बीमारी में क्या आता है, लकवा होता है, लकवा गर्दन से नीचे की तरफ होता है, नेक से चालू होता है, बिल्कुल लोइन डिजीज कहते हैं। हाँ जितेश, हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ भाई, हाँ प्रोटीन की कमी से अरे प्रोटीन आप कह नहीं सकते, आप आप फास्फोरस बोलिए, प्रोटीन क्या है? हाँ ऊपर से नीचे लकवाता है, अरे वाह, ऊपर से नीचे लकवाएगा। अगला प्रश्न बताइए। हाँ भाई, इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन किससे किया जाता है? इंस्पेक्शन किससे करोगे आप? बिल्कुल आंखों से देखना इंस्पेक्शन कहलाता है। बिल्कुल आंखों से हम किसी बीमारी की जांच करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम? इंस्पेक्शन बोलते हैं उसको। अगला प्रश्न, विकिरणों की सहायता से हम कौन सी जांच करते हैं? विकिरणों या किरणों की सहायता से हम कौन सी जांच करते हैं? विकिरणों या किरणों के सहायता से की जाने वाली जांच क्या कहलाती है? रेडिएशन से, बिल्कुल बिल्कुल, क्या होती है? रेडियोथेरेपी, एक्सरे लेना, रेडियोथेरेपी, रेडियोथेरेपी या फिर जिसको हम बोलते हैं, ये तो उपचार हो गया, रेडियोथेरेपी तो उपचार हो गया, और रेडियोग्राफी, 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 ग्राफी मतलब एक तरह से एक्सरे जो लेते हैं उसको हम बोलते हैं रेडियोग्राफी, एक्सरे। रेडियोग्राफी का डिप्लोमा भी होता है। तो रेडियोथेरेपी तो होती है, अगर विकिरणों से कोई उपचार किया जाए तो उसको बोलते हैं रेडियोथेरेपी, और <clears throat> रेडियोग्राफी होती है एक्सरे, यानी एक्सरे जो टूटी टूट जाती है हड्डी जब लेते हैं। अगला बताएंगे सुई द्वारा, लंबी सुई द्वारा जब हम किसी, हाँ लंबी सुई द्वारा किसी अंग का द्रव ले लेते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? पैरासेंटेसिस। सब सभी का सही है, पैरासेंटेसिस बोलते हैं उसको। लंबी सुई द्वारा द्रव ले लेते हैं उसको बोलते हैं पैरासेंटेसिस, सेंटेसिस। हाँ भाई सही है बिल्कुल। अगला प्रश्न बताएंगे आप। हाँ, एम आर टी टेस्ट किसके लिए किया जाता है? जिसको बोलते हैं फुल फॉर्म, फॉर्म होती है milk ring test, milk ring test.
बिल्कुल सही है, ब्रुसेलोसिस के लिए किया जाता है मिल्क रिंग टेस्ट। हाँ भाई, हाँ भाई, अगला बताएंगे आप ए बी आर टी यानी एबॉर्टस बैंग रिंग टेस्ट या फिर आर बी पी टी, बिल्कुल सभी का सही है। एब-, रोज बंगाल प्लेट एग्लूटिनेशन टेस्ट और एबॉर्टस बैंग रिंग टेस्ट ये भी ब्रुसेलोसिस बीमारी के लिए किए जाते हैं। कौन सी बीमारी के लिए? ब्रुसेलोसिस बीमारी के लिए किए जाते हैं। और एक टेस्ट और होता है brucellin test, brucellin test, brucellin test, बिल्कुल सही है, ब्रुसेलिन टेस्ट। हाँ भाई, अगला क्वेश्चन बताएंगे। हाँ, बैंक एबॉर्टस बैंक, हाँ भाई, फाउल इन फुट किस बीमारी को कहते हैं? Fowl in foot, fowl in foot किस बीमारी को कहते हैं? बिल्कुल कूम्स टेस्ट भी किया जाता है, राखी रोहितास। फाउल इन फुट किसको बोलते हैं? फुट रोट को बोलते हैं, सही है, फुट रोट। फुट रोट किसकी सिक्वेली है? फुट रोट किसकी सिक्वेली है? बिल्कुल सही है, एफएमडी की सिक्वेली है, एफएमडी की सिक्वेली है। ये फुट रोट जो बीमारी होती है सभी खुर वाले पशुओं में होती है, सभी खुर वाले पशुओं में ये रोग होता है। कौन सा? फुट रोट। अगला प्रश्न पूछ रहा हूं मैं, हाँ, चार बीमारियां बतानी है आपको, छोटे पशुओं की चार बीमारियां बताओ, यंग एनिमल्स की, छोटे पशुओं की। हाँ सही है, स्पोरोफेरस, हाँ, नेक्रोफेरस बैक्टीरिया से होता है फुट रोट, खुर सड़ जाता है। हाँ भाई बिल्कुल सही है। नेवल इल, एक तो हो गया नेवल इल जिसको बोलते हैं हम ओम्फेलाइटिस, हाँ स्काफ स्क्योर सही है, हाँ अरे वाह, काफ स्क्योर जानते हो आप, काफ स्क्योर बताइए। हाँ हाँ सही है भाई। इनमें से कौन सी बीमारी, हाँ जो आपने इतने सारी लिखी हैं, इनमें से कौन सी बीमारी जन्मजात है? जन्मजात बीमारी बतानी, ऐसी बीमारी जो जन्म से पाई जाए उसको क्या बोलते हैं? जन्मजात बीमारी कहते हैं। बिल्कुल एट्रेसिया एनाई, जन्मजात बीमारी कौन सी है? एट्रेसिया एनाई, यानी गुदा द्वार का बंद होना। इस प्रकार का चीरा लगाते हैं भाई एट्रेसिया एनाई में, बिल्कुल भेड़ में, भेड़ में क्या मेमने में ज्यादा होती है, बिल्कुल क्रिस क्रॉस चीरा लगाते हैं इसमें एट्रेसिया एनाई में। और ये जन्मजात बीमारी वो बीमारी होती है जो माँ के गर्भ में बच्चे के विकास के दौरान विकसित होती है, ऐसी बीमारी को जन्मजात बीमारी कहते हैं, यानी गर्भाशय में त्रुटि होने के कारण, और वो जन्म के समय दिखाई देती है। ऐसी बीमारी जो आनुवंशिक होती है यानी हेरिडिटी डिजीज, तो उसका उदाहरण बताएंगे आप।
हाँ मिर्गी और हीमोफीलिया, वर्णांधता, कई सारी होती है। हाँ उनको क्या बोलते हैं हम? बिल्कुल सही है। हाँ भाई, कलर ब्लाइंडनेस है। हाँ अब नेक्स्ट बीमारी कोलाई बेसिलोसिस किसको बोलते हैं? कोलाई बेसिलोसिस किसको बोलते हैं? महेंद्र क्या लिख रहा है? काफ स्क्योर को बोलते हैं। बछड़ों के उजले सफेद दस्त। हाँ काफ स्क्योर, पतले चिकने बदबूदार सफेद उजले चिकने, वाह क्या बात है। तो कोलाई बेसिलोसिस जो जो हाँ जो बीमारी है वो कौन से बैक्टीरिया से होती है ये और बता दो, किस बैक्टीरिया से होती है? हाँ ई कोलाई से होती है। ई कोलाई, हाँ ई कोलाई ग्राम नेगेटिव है या पॉजिटिव है ये और बताइए। सही है अजय? हाँ हाँ सही है, ग्राम नेगेटिव जीवाणु है कौन सा? ई कोलाई। अगला प्रश्न बताएँगे आप, मैस्टाइटिस जो बीमारी है किसमें ज्यादा होती है? मैस्टाइटिस, मैस्टाइटिस बीमारी किसमें ज्यादा होती है? हाँ विदेशी गाय समझ लो, एक्जोटिक कैटल समझ लो, बिल्कुल दुधारू गाय में होती है, और एक्जोटिक के अंदर या क्रॉस ब्रीड के अंदर ये ज्यादा होती है। नेक्स्ट प्रश्न बताएँगे आप। हाँ तारे की तरफ देख करके चरना, तारे की तरफ देख करके चरना किस बीमारी को कहते हैं? स्टार ग्रेजिंग को। कौन से विटामिन की कमी से होती है ये? कौन से विटामिन की कमी से होती है? बी वन की कमी से या थायमिन की कमी से? अब मैं प्रश्न पूछ रहा हूं आपको ऑप्शन के हिसाब से एक, निम्न में से कौन सी बीमारी क्रोनिक है? आपको क्रोनिक बीमारी बतानी है। टीबी, हाँ, जोनीज डिजीज, एक्टिनोमाइकोसिस, ऑल। अरे वाह क्या बात है, पहले ही ऑल बता दिया आप। हाँ एक क्वेश्चन ये है। अगला क्वेश्चन ये है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बीमारी संक्रामक है? संक्रामक यानी इन्फेक्शियस बतानी है आपको। ए ऑप्शन में है एंथ्रेक्स, बी है एचएस, सी है बोथ और डी है नन। सभी का गलत है। <laughs> अरे भैया बहुत है, हमेशा ही आप, हाँ हाँ अरे वाह, आदत आदत है ना सर, तो आदत बिगाड़ दी हमने आपकी। अगला बताएँगे आप, हाँ, निम्न में से कौन सा जीवाणु है वो ग्राम नेगेटिव है? चलिए बताइए, पहला लिख रहा हूं आप मोरेचेला, मोरेचेला। बी ऑप्शन है आपका क्लोस्ट्रीडियम, क्लोस्ट्रीडियम। सी ऑप्शन है आपका बेसिलस। डी ऑप्शन है आपका, हाँ हाँ, अरे वाह सभी का आ गया क्या? बिल्कुल सही है। मोरेक्जेला जो बैक्टीरिया होता है, एला लग रहा है, यानी ये ग्राम नेगेटिव जीवाणु है, ग्राम नेगेटिव जीवाणु है, बिल्कुल सही है। अगली बीमारी बताएंगे आप, ग्लेसर्स बीमारी किसमें होती है? ग्लेसर्स बीमारी, ग्लेसर्स बीमारी किसमें होती है? ग्लेसर्स बीमारी किसमें होती है? ग्लेसर्स बीमारी होती है सुअर में। सुअर में एक बैक्टीरिया से होती है, जीवाणु जनित रोग है ग्लेसर्स। हाँ, हीमोफिलस पैरासुइस से होती है ग्लेसर्स बीमारी। हाँ भाई, अगला प्रश्न बताएंगे आप, चींचड़ी के काटने से कौन सी बैक्टीरियल डिजीज होती है? ऑप्शन आपको लाइम डिजीज मिल जाए तो आप लाइम डिजीज कर देना। चींचड़ी के काटने से कौन सी बीमारी हो जाती है? लाइम डिजीज, हाँ, जो कि रिकेट्सिया से होती है, बोरेलिया एक रिकेट्सिया होता है उससे होती है। हाँ भाई, अगला बीम, अगली बीमारी बताएंगे, पुलोरम बीमारी किसमें होती है? पुलोरम, ये छोटी बीमारियों में आपको बिल्कुल बेसिक नॉलेज ध्यान रखनी किसमें होती है। पुलोरम बिल्कुल सही है, पुलोरम ये मुर्गी की बीमारी है, पुलोरम बीमारी इसमें श्रिल क्राई होती है, श्रिल क्राई, श्रिल क्राई मतलब आ, बीट त्यागने के समय चूजा जोर से चिल्लाता है, चूजों में होती है ये, छोटे में। अगली, अगला प्रश्न आप बताएंगे, हाँ भाई, सात दिन का बुखार किस बीमारी को कहते हैं? सात दिन का बुखार, सेवन डेज सिकनेस किसको बोलते हैं? लेप्टोस्पायरोसिस को। अरे वाह, आपको याद है, लेप्टोस्पायरोसिस को बोलते हैं। अगली बीमारी, हाँ अगली बीमारी आप बताएंगे, मेडिटेरियन फीवर किसको बोलते हैं? मेडिटेरियन फीवर, ब्रुसेलोसिस को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? ब्रुसेलोसिस को बोलते हैं मेडिटेरियन फीवर। हाँ भाई, बिल्कुल सही है, ब्रुसेलोसिस को बोलते हैं। हाँ, अगला बताएँगे आप, आ, जो ग्लैंडर बीमारी होती है उसके लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? ग्लैंडर बीमारी के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? Very good Rohtas, Malin test किया जाता है। कौन सा टेस्ट किया जाता है? मेलिन टेस्ट किया जाता है ग्लैंडर बीमारी के लिए। बिल्कुल मेलिन टेस्ट किया जाता है। अगला प्रश्न है, कुत्ते की कौन सी बीमारी जीवाणु जनित है? कुत्ते की कौन सी बीमारी जीवाणु जनित है? ए ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ पार्वो, बी ऑप्शन दे रहा हूँ हाँ लेप्टोस्पायरोसिस, लेप्टोस्पायरोसिस। हाँ भाई, पहले ही रहने दो, अब बात नहीं करेंगे आपसे, ये कोई तरीका होता है क्या? हाँ, अब आपसे, अब आपसे मैं टप पूछूँगा फिर। गुस्सा क्या हो गए? हाँ तुम तो सारे हो एक साइड और मैं अकेला हूँ। चलो कोई बात नहीं, मैं फिर टप पूछूँगा आपसे। अगला प्रश्न बताएँगे आप, आंतों का बुखार किसको बोलते हैं? आंतों का बुखार, आंतों का बुखार किसको बोलते हैं? साल्मोनेलोसिस को बोलते हैं। साल्मोनेलोसिस को आंतों का बुखार बोलते हैं। ठीक है, बताइए विडाल टेस्ट किसके लिए किया जाता है? विडाल टेस्ट, विडाल टेस्ट किसके लिए किया जाता है? टाइफाइड के लिए किया जाता है। विडाल टेस्ट टाइफाइड के लिए किया जाता है। स्टोरमोंट टेस्ट किसके लिए किया जाता है? स्टोरमोंट टेस्ट टीबी के लिए किया जाता है, स्टोरमोंट टेस्ट। हाँ, अगला बताएँगे आप, कॉम्प्लीमेंट फिक्सेशन टेस्ट किसके लिए किया जाता है? कॉम्प्लीमेंट फिक्सेशन टेस्ट किसके लिए किया जाता है? गलत है दीपक, गलत है। हाँ, ब्रुसेलोसिस के लिए किया जाता है। अब अब कमेंट धीरे हो गए ना अपने आप, अब करो तुम। हाँ, ब्रुसेलोसिस के लिए किया जाता है। अगला बताइए, कैलिफोर्निया मैस्टाइटिस टेस्ट किसके लिए किया जाता है? आप बोल दे भाई, दीपक बोल रहा था जो। हाँ, मैस्टाइटिस के लिए किया जाता है सीएमटी टेस्ट, मैस्टाइटिस के लिए किया जाता है। किस बीमारी में डब्ल्यूबीसी बढ़ जाती है? किस बीमारी में दूध में डब्ल्यूबीसी बढ़ जाती है? मैस्टाइटिस।
हाँ बताएँगे आप, सोमेटिक सेल काउंट किसमें किया जाता है? Somatic cell count, somatic cell count किसमें किया जाता है? मैस्टाइटिस में। बताइए वास्तविक मृत्यु को क्या कहते हैं? वास्तविक मृत्यु की अवस्था को क्या कहते हैं? वास्तविक मृत्यु की अवस्था को क्या बोलते हैं? सोमेटिक डेथ बोलते हैं। बिल्कुल सही है, जो घोषित करता है, हाँ पोस्टमार्टम में, हाँ बिल्कुल सही है, मृत्यु हाँ जो घोषित होती है वो कौन सी होती है? सोमेटिक डेथ होती है, डॉक्टरी जांच में जो घोषित की जाती है। अगला, हाँ अगला प्रश्न बताएंगे, जीवाणु की खोज किसने की थी? जीवाणु की खोज बिल्कुल ल्यूवेनहॉक ने की थी, एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने जीवाणु की खोज की थी। हाँ भाई, अगला बताएंगे आप, हाँ जानवर द्वारा पूंछ को ऊंची करना, पूंछ को साइड में करना किसका लक्षण है? पूंछ को साइड में या ऊंची करना किसका लक्षण है? बिल्कुल सर, हाँ एनाल पेन यानी गुदा में दर्द की स्थिति में जानवर पूंछ को साइड में करता है। बिल्कुल। अगला बताएंगे, घोड़ा एक पैर को उठाएगा फिर दूसरे पैर को रखेगा, एक को उठाएगा दूसरे को रखेगा, ये लक्षण कौन सी बीमारी में? बिल्कुल लेमनेस में, लेमनेस, लेमनेस जिसको बोलते हैं लेमिनाइटिस या लेमनेस, उसमें ये हाँ घोड़ा इस प्रकार की हरकत करता है। हाँ भाई सही है। अगला बताओ, निम्न में से सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से फैल, फैलने वाली बीमारी कौन सी है? सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से फैलने वाली बीमारी है, ए में मैं ब्रुसेलोसिस बता रहा हूँ, हाँ सही है, ब्रुसेलोसिस ही है भाई। हाँ नर से मादा में या प्लेसेंटा से या पशु के स्रावों से ये बीमारी फैलती है। हाँ बिल्कुल सही है राखी। अब हम कुछ, हालांकि आज मैं वायरल डिजीज तो पूरी नहीं करूंगा, लेकिन कुछ प्रश्न पूछ लेता हूं। बताइए एफएमडी की कौन सी स्ट्रेन, एफएमडी की कौन सी स्ट्रेन, अब आप बता दीजिए, अब आप इतने ज्ञानी हैं तो। वाह, बहुत ज्यादा ज्ञानी हो गए भाई। और मैं आगे ये बोल दूं तो सब, भारत में सबसे कम रोग पैदा करती है तो, और आज के बाद क्लास बंद कर दे तो कुछ ज्यादा ही ज्ञान उफन गया सभी का। कौन कौन पक्ष में है भाई? अरे दुष्टो, हाँ ठीक है भाई, कोई बात नहीं, पढ़ लो, चलो कोई बात नहीं, पढ़ लो, अच्छी बात है, हमको तो खुशी होती है, लेकिन क्या है स्ट्रेस दिमाग पे बढ़ता है। अगला बताओ आप, टिक फीवर किस बीमारी को कहते हैं? टिक फीवर को।
हाँ बेबेशियोसिस को बोलते हैं टिक फीवर। सही है सभी का। अगला बताएँगे, कोच ब्लू बॉडी की उपस्थिति किस बीमारी, कोच ब्लू बॉडी की उपस्थिति किस बीमारी? बिल्कुल सही है। हाँ बिल्कुल सही है। थैलेरियोसिस में कोच ब्लू बॉडी। अगला प्रश्न बताएँगे आप। आ, कौन सी बीमारी पेंजूटिक होती है और बर्ड से फैलती है, पक्षियों से फैलती है, मनुष्य में भी आ जाती है? आ, हाँ बिल्कुल बर्ड फ्लू। बर्ड फ्लू कौन से वायरस से होती है, किस विषाणु से बर्ड फ्लू होता है? ये एबीपॉक्स कौन बोल रहा है? मैं विषाणु पूछ रहा हूँ भाई। इन्फ्लुएंजा वायरस से होता है, जो कि ऑर्थोमिक्सोविरिडी फैमिली का है। हाँ, और इन्फ्लुएंजा वायरस से होता है और उसकी स्ट्रेन है, जैसे एफएमडी की स्ट्रेन है, एफएमडी बीमारी पिकोरना वायरस से होती है, तो उसकी जो स्ट्रेन होती है, आप जो स्ट्रेन बताते हो O A C set one set two, वो स्ट्रेन है। इसी तरह से ये, हाँ Ravi Kumar, H five N one जो स्ट्रेन होती है इसकी, उससे ज़्यादा होता है। और ये जंगली पक्षियों से और माइग्रेटरी जो बर्ड्स होते हैं उनसे ये बीमारी फैलती है। मुर्गियों में ये बहुत ज़्यादा संक्रामक होती है, इसलिए मुर्गियों, मुर्गी फार्म पर बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है जब ये बर्ड फ्लू आ जाता है। लगभग सभी मुर्गियों को क्या कर दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है। उस पॉलिसी को कहते हैं, उस पॉलिसी को कहते हैं जिसमें सभी पक्षियों को एक साथ जला करके नष्ट कर दिया जाता है, स्टम्पिंग आउट पॉलिसी। बिल्कुल सही है Rohtas, S stumping out policy. विदेशों में तो देखिए एफएमडी और इस प्रकार की जो संक्रामक बीमारी होती है इनमें भी अपनाई जाती है स्टम्पिंग आउट पॉलिसी। हाँ बताइए भारत में कौन सी वायरल डिजीज है जिससे सर्वाधिक आर्थिक नुकसान होता है? सर्वाधिक आर्थिक नुकसान किस बीमारी से होता है? एफएमडी। सही है। जंतु जगत का सबसे छोटा वायरस बताओ। जंतु जगत का सबसे छोटा वायरस पिकोरना। बताएँगे आप पिकोरना की खोज किसने की थी? एफएमडी के वायरस की खोज किसने की थी? सही है भाई, लोएफ्लर, लोएफ्लर व फ्रॉश ने की थी। लोएफ्लर और नितेश शर्मा, सही है, लोएफ्लर एंड फ्राश। हाँ अगला बताएँगे आप। बिल्कुल अट्ठारह सौ अट्ठानवे में की थी। हाँ बताइए सर्रा के लिए, हाँ सर्रा के लिए जो बीमा, जो दवाई प्रोफाइलेक्सिस के लिए दी जाती है, यानी बचाव के लिए दी जाती है, वो कौन सी है? आइसोमेटामीडियम। आइसोमेटामीडियम किस नाम से आती है भाई? आइसोमेटामीडियम किस ब्रांड नेम से आती है? पूनम बताइए किस नाम से? रवि।
हाँ सुरामिन या सर्राल। हाँ सर्राल। अगला बताएँगे क्विनापायरामाइन की डोज रेट बताएँगे आप। चार M G per K G body weight. ठीक है। अगला प्रश्न बताइए आप, इमिडोकार्ब बीमारी क्या है? इमिडोकार्ब जो दवाई है, इमिडो, ये किस काम आती है? इमिडोकार्ब ये एंटी बैक्टीरियल है, एंटी प्रोटोजोल है, एंटी फंगल है, क्या है ये इमिडोकार्ब क्या है? Anti bacterial, anti fungal, anti protozoal. Imidocarb जो औषधि है, सही है सभी का, एंटी प्रोटोजोल है आजकल। हाँ हाँ एंटी प्रोटोजोल है बिल्कुल। हाँ ये कई, हाँ कई जगह काम में ली जाती है। अगला प्रश्न बताएँगे, एब ओमेजम में जो थक्के जमे हुए मिले, एब ओमेजम में दूध के थक्के, एब ओमेजम में दूध के थक्के मिले आ, अगर बछड़े में, तो वो बीमारी कौन सी है? थेलेरियोसिस। सही है भाई। हाँ बताइए, कुत्ते से मनुष्य में रेत की मक्खी द्वारा फैलने वाली बीमारी कौन सी है? रेत की मक्खी द्वारा, सैंड फ्लाई द्वारा। सही है रवीना, सही है। लीशमानियोसिस, लीशमानियोसिस जो बीमारी होती है, लीशमानियोसिस जो बीमारी होती है ये एक प्रकार की प्रोटोजोअल जूनोटिक डिजीज है। तो डमडम बुखार कहते हैं, काला आजार कहते हैं। ये दो फॉर्म में पाया जाता है, क्यूटेनियस फॉर्म में हाँ और विसरल फॉर्म में। विसरल फॉर्म को काला आजार कहते हैं, क्यूटेनियस फॉर्म को ओरिएंटल सोरे कहते हैं। रेत की मक्खी के काटने से ये बीमारी होती है। कोलकाता के डोमडोम एयरपोर्ट पे इसकी खोज की थी। हाँ भाई, अगला बताएँगे, प्री स्कैपुलर लिम्फ नोड कौन सी बीमारी में सूज जाते हैं? जो एक्जोटिक क्रॉस ब्रीड कैटल्स होती हैं उसमें, हाँ थेलेरियोसिस में प्री स्कैपुलर लिम्फ नोड में सूजन आ जाती है। प्री स्कैपुलर पुलर लिम्फ नोड में सूजन आ जाती है किसमें? बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आप बताएँगे, जंतु जगत का सबसे बड़ा वायरस और बताओ, सबसे बड़ा वायरस। बिल्कुल सही है, पॉक्स, पॉक्स वायरस। अगला बताएँगे, लाइसा वायरस किसको बोलते हैं? लाइसा वायरस बताइए भाई, लाइसा वायरस, रेब्डो वायरस को। मनीष, हाँ पूनम, सभी का सही है। रेबीज का जो वायरस होता है उसको क्या बोलते हैं? रेब्डो वायरस, रेब्डो वायरस बोलते हैं। अगला बताओ, तीन दिन का बुखार किसे कहते हैं? तीन दिन या ढाई दिन का बुखार।
जो ढाई दिन चलता है, थ्री डेज़ सिकनेस बोलते हैं जिसको, हाँ, अड़िया बुखार या पशुओं का डेंगू को बोवाइन एपिजूटिक फीवर बोलते हैं इसको। अब तो आपको हाँ बिल्कुल पशुओं का डेंगू बोलते हैं इसको, एफेमरल फीवर भी बोलते हैं। और ये किस वायरस से होता है? किस वायरस से होता है एफेमरल फीवर? अजय सांवला, महेंद्र, बिल्कुल सही है, रेबडो वायरस से होता है भाई। कौन से से होता है? रेबडो वायरस से होता है। बताइए भेड़ में ब्लू टंग किस वायरस से होता है? ब्लू टंग किस वायरस से होता है? सही है रवीना, और भी वायरस से होता है, और भी वायरस से क्या होता है? ब्लू टंग। अगला बताएँगे रानीखेत रोग किस वायरस से होता है? <coughs> रानीखेत रोग, रानीखेत पैरामिक्सो, सही है, पैरामिक्सो वायरस से होता है रानीखेत। अगला बताएँगे आप, अरे भाई इसको मोरबिली नहीं बोलते, रानीखेत की सभी स्ट्रेन को मोरबिली नहीं बोलते, मोरबिली तो बोलते हैं हम सिर्फ रिंडर पेस्ट में, रिंडर पेस्ट और जो पीपीआर जो होता है इसी में मोरबिली नाम आता है इसका। यहाँ पर मोरबिली नहीं आएगा पैरामिक्सो में। यहाँ पर तो देखिए जो इसकी स्ट्रेन होती है, हाँ एक तो होती है वेलोजेनिक, एक मीसोजेनिक, एक लेंटोजेनिक। लेंटोजेनिक जो स्ट्रेन होती है वो सबसे कम खतरनाक होती है, हाँ मीसोजेनिक मध्यम खतरनाक, सबसे खतरनाक होती है वेलोजेनिक जिसमें मुर्गी में मृत्यु दर ज़्यादा होती है। को डॉयल्स डिजीज भी कहते हैं इस बीमारी को, कहते हैं क्या डॉयल्स डिजीज? और इसको हाँ इसको न्यू कैसल डिजीज भी कहते हैं, बिल्कुल। हाँ तो मैं बता रहा था आपको ये सब। बताइए बकरियों का प्लेग किसको बोलते हैं? बकरियों का प्लेग, गोट प्लेग, बकरियों का प्लेग किसे बोलते हैं? सभी का सही है, हाँ भाई। और मुर्गियों का प्लेग किसको बोलते हैं? मुर्गियों का प्लेग सही है, बर्ड फ्लू को मुर्गियों का प्लेग कहते हैं। हाँ घोड़ों का प्लेग किसको बोलते हैं? घोड़ों का प्लेग अफ्रीकन हॉर्स सिकनेस। अरे ग्लैंडर नहीं है भाई, अफ्रीकन हॉर्स सिकनेस है। ग्लैंडर तो मानव के लिए खतरनाक होती है, यानी जूनोटिक बहुत ज्यादा होती है, इसलिए मैंने घातक संक्रामक बताया था उसको, ना कि हाँ।
अगला बताएँगे आप, एंथ्रेक्स में ड्रग ऑफ़ चॉइस बताइए। वैसे तो इलाज नहीं किया जाता या पशु मर जाता है, इलाज करवाना भी नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, इसलिए पेनिसिलिन। तो तो हाँ अगला प्रश्न बताएँगे आप। हाँ जो खिड़कियाँ होता है, खिड़कियाँ होता है, खिड़कियाँ यानी एंट्रोटॉक्सीमिया, इसकी जो वैक्सीन होती है वो कौन सी होती है? हाँ हाँ Clostridium perfringens type D antitoxin. Antitoxin लगता है भाई इसके आगे? हाँ एंटी टाइप डी यानी ईटीबी भी बोलते हैं इसको। नेक्स्ट प्रश्न बताएँगे आप। हाँ एचएस की जो वैक्सीन लगाई जाती है वो कितने एमएल डोज में लगाई जाती है? डोज एचएस की वैक्सीन की डोज बताइए, पाँच एमएल। प्री मानसून लगती है भाई, ये सभी को पता है, मई जून में, मानसून से पहले, बरसात से पहले। पहली बार कब लगती है? पहली बार एचएस की वैक्सीन पहली पहली बार कब लगती है? बिल्कुल छह माह की उम्र में, छह माह की उम्र में। और एफएमडी की वैक्सीन पहली पहली बार कब लगती है? चार माह की उम्र में। अगला प्रश्न बताएँगे, काला बुखार किस बीमारी को कहते हैं? काला बुखार किस जीवाणु जनित बीमारी को कहते हैं? बिल्कुल सही है, बीक्यू को बोलते हैं। Quarter leg, black leg, necrotic myositis, necrotic myositis. ये स्वस्थ पशुओं की और हष्ट-पुष्ट पशुओं की बीमारी है। ये हष्ट-पुष्ट पशुओं की और स्वस्थ पशुओं की बीमारी है, स्वस्थ पशुओं की। जो मस्कुलर है, बहुत ज्यादा मसल्स वाले हैं। ये बैक्टीरिया क्या है, मिट्टी से, सॉइल बोर्न डिजीज है, मिट्टी से कैसे भी ये ओरली चला जाता है, जाकर के आंतों से ये पहुँच जाता है मसल्स में, रक्त के थ्रू मसल्स में जाकर के ये नेक्रोसिस करता है और वहां पर एच टू एस गैस उत्पन्न करता है। जब नेक्रोसिस होता है तो बैक्टीरिया के कारण गैंग्रीन भी जो हो जाती है। ये सल्फाडाइमिडिन क्या लिख रहे हो भाई, सल्फाडाइमिडिन क्या है? यहाँ पर तो मैंने पूछी नहीं। सल्फाडाइमिडिन तो एच एस की ड्रग ऑफ चॉइस है। हाँ भाई, तो मोटे जो हैवी हेल्दी पशु होते हैं उनकी मसल्स के अंदर अवायवीय परिस्थितियां होती है और अवायवीय परिस्थितियों में आपको पता है क्लोस्ट्रीडियम बैक्टीरिया पनप जाता है। क्लोस्ट्रीडियम, हाँ ब्लैक लेग भी कहते हैं इस बीमारी को। हाँ, तो वहां पर नेक्रोसिस करता है और मसल्स में सूजन होती है। जब चीरा लगाते हैं संक्रमित स्थल पर चलने में परेशानी होती है, पशु लंगड़ापन आ जाता है, इसको क्वार्टर हिल, ब्लैक लेग, एक भी कहते हैं और गोवंश में ये ज़्यादा होता है और उस स्थान पर चीरा लगाने से झागदार काला रक्त बाहर निकलता है। हाँ गैस गैंग्रीन हो जाती है। कौन सी गैस निकलती है भाई? एच टू एस गैस निकलती है इसमें। हाँ इसको लंगड़ा बुखार भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? बीक्यू को लंगड़ा बुखार भी कहते हैं इसको। लंगड़ा बुखार भी कहते हैं। हाँ भाई, <clears throat> अगला प्रश्न बताएँगे, नर पशुओं में ऑर्काइटिस ऑर्काइटिस किस बीमारी में हो जाता है? नर पशुओं के वृषण में सूजन, बिल्कुल ब्रुसेलोसिस में हो जाता है, ब्रुसेलोसिस में हो जाता है, बिल्कुल। हाँ अगला प्रश्न बताएँगे आप, व्हाइट साइड टेस्ट किसके लिए किया जाता है? White side test, white side test किसके लिए किया जाता है? व्हाइट साइड टेस्ट किसके लिए किया जाता है? नहीं आया आंसर सभी को? अरे मैस्टाइटिस के लिए किया जाता है, मैस्टाइटिस के लिए। सही है भाई दीपक, मैस्टाइटिस के लिए किया जाता है व्हाइट साइड टेस्ट। हाँ बिल्कुल, आपका कमेंट नहीं आया। व्हाइट साइड टेस्ट बताइए, स्किन स्क्रैपिंग टेस्ट किस परजीवी जनित रोग के लिए किया जाता है? Skin scraping, skin scraping test किस परजीवी, परजीवी, हाँ तो देखिए एक तो एक फंगल इन्फेक्शन में किया जाता है और एक माइट के इन्फेक्शन में किया जाता है। माइट यानी हाँ माइट सूक्ष्मदर्शी होते हैं जो, बताइए कुत्तों को कौन सी माइट सबसे ज्यादा प्रभावित करती है? डॉग के अंदर कौन सी माइट? हाँ हाँ डेमोडेक्स, जिसको बोलते हैं हम, हाँ डेमोडेक्स, डेमोडेक्स कुत्तों में खुजली पैदा करती है। डेमोडेक्स, डेमोडेक्स जो केनिस है ये कुत्तों के अंदर क्या करती है? खुजली पैदा करती है, जिसको हम बोलते हैं हाँ ब्लैक मैंज बोलते हैं। हाँ खुजली, और जो इसकी स्किन है वो कॉपर जैसी हो जाती है, पूरे बाल उड़ जाते हैं, यानी एलोपेशिया हो जाता है, एलोपेशिया हो जाता है इसमें डेमोडेक्स फोलिकुलरम जी। हाँ अगला प्रश्न आप बताएँगे, कवक में संचित भोजन क्या होता है? कवक के अंदर ग्लाइकोजन होता है। अगला प्रश्न बताएँगे आप, विषाणु की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? विषाणु की खोज किसने की थी?
इवेनोवस्की ने की थी। किसने की थी? इवेनोवस्की ने। इवेनोवस्की ने। हाँ भाई, बताइए। हाँ प्रथम खोजा गया जंतु वायरस तो आपको बता ही दिया, सबसे छोटा होता है। एफएमडी बीमारी को नहीं, आप टोबैको मुझे नहीं, जंतु वाला पूछेंगे अपने से तो। वैसे तो टीएमवी जो वायरस होता है वो सबसे पहला खोजा गया वायरस है, लेकिन वो प्लांट वायरस था। हाँ भाई तो सबसे छोटा और जंतु जगत का सबसे पहला खोजा गया जो जीवाणु है, वो विषाणु है, वो है एफएमडी का, यानी पिकोरना वायरस। पिकोरना वायरस बिल्कुल एप्थो वायरस भी कहते हैं, एप्थाइजेशन भी, और कल हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे। तो अगला बताइए, विषाणु का जो संक्रमणशील कण होता है, जो संक्रमण कर सकता है, उसको क्या बोलते हैं? विरियोन कहते हैं उसको। क्या बोलते हैं? विरियोन कहते हैं। विरियोन कहते हैं। रवि क्या लिख रहा है भाई? हाँ विरियोन कहते हैं उसको। बिल्कुल वायरस का संक्रामक। और बताइए, संक्रामक प्रोटीन के कणों को क्या कहते हैं? संक्रामक प्रोटीन के कणों को क्या कहते हैं? हाँ उसको बोलते हैं प्रियोन बोलते हैं। प्रियोन, प्रियोन बोलते हैं, प्रियोन्स। हाँ कौन सी बीमारी पैदा करते हैं भाई प्रियोन्स? मेडकाऊ बीमारी पैदा करते हैं। मेडकाऊ बीमारी पैदा करते हैं। भेड़ में कौन सी करते हैं प्रियोन्स? भेड़ में कौन सी करते हैं? स्क्रैपी, सही है, स्क्रैपी आ गया, स्क्रैपी। ग्रासनाल में रुकावट को क्या बोलते हैं? ग्रासनाल में रुकावट को क्या बोलते हैं? हाँ भाई, चौक बोलते हैं। बताइए, सांस के साथ सिरके जैसी गंध किस बीमारी में आती है? सांस के साथ सिरके जैसी गंध किस बीमारी में आती है? कीटोसिस में आती है। बताइए, काविंग पैरालिसिस किस बीमारी को कहते हैं? Calving paralysis, calving paralysis, milk fever को काविंग पैरालिसिस भी कहते हैं। अगले, अगला प्रश्न बताएँगे, कीटोन बॉडीज का दूध में आना क्या कहलाता है? कीटोन बॉडीज का दूध में आना क्या कहलाता है? पिचानवे सत्रह बताइए। कीटोलैक्टिया कहते हैं, सही है, सभी का कीटोलैक्टिया कहते हैं। बताइए, हाँ, कीटोसिस के लिए कौन सा रासायनिक परीक्षण किया जाता है? कीटोसिस की जांच के लिए रोथरा टेस्ट किया जाता है, सही है, रोथरा टेस्ट किया जाता है। हाँ, अगला प्रश्न बताएंगे, कीटोसिस किस खाद्य पदार्थ की कमी से होता है?
हाँ ग्लूकोज या फिर जिसको हम कार्बोहाइड्रेट भी कह सकते हैं। हाँ कार्बोहाइड्रेट अथवा ग्लूकोज की कमी से क्या होता है? कीटोसिस हो जाता है। बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न बोलते हैं प्रश्न पूछते हैं, हूव्स किस बीमारी को कहते हैं? हूव्स हूव्स किस बीमारी को कहते हैं? जीके भी करेंगे भाई, जीके की क्लास ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ हूव्स टिम्पेनी को बोलते हैं, सही है भाई, हूव्स भी बोलते हैं इसको, आपरे को। हाँ भाई, दलहनी हरे चारे, दलहनी हरे चारे खाने से किस प्रकार का हाँ ब्लॉट होता है, किस प्रकार का ब्लॉट होता है? दलहनी हरे चारे, रिंज का, बरसीम, बिल्कुल झागदार आपरा आता है, यानी फ्रोती ब्लॉट होता है, फ्रोती ब्लॉट होता है। बताइए रूमन के प्रोटोजोआ का नष्ट हो जाना क्या कहलाता है? रूमन के प्रोटोजोआ का नष्ट होना डिफोनेशन, सही है भाई रवीना, सही है मनीष, डिफोनेशन बोलते हैं, डिफोनेशन। क्योंकि हम जानते हैं फोना क्या होता है, फोना होता है रूमन के अंदर जो सूक्ष्म जंतु होते हैं, सूक्ष्म जंतुक, इनको हम बोलते हैं फोना। फोना का नष्ट होना डिफोनेशन कहलाता है। डिफोनेशन यानी प्रोटोजोआ जो है एक जंतु होता है, ना कि पादप होता है। जंतु जगत का पहला संघ होता है प्रोटोजोआ, और बहुत सारे प्रोटोजोआ होते हैं जो कि हेल्प करते हैं डाइजेशन में, सेलुलोज की डाइजेशन में। अब ये एसिडोसिस में भी मर जाते हैं ये प्रोटोजोआ, और बहुत ज़्यादा जब एल्केलोसिस हो जाता है तब भी मर जाते हैं। अगला प्रश्न पूछ रहा हूं मैं आपको, बताइए चाशनी खिलाने से, चाशनी बहुत ज़्यादा खिलाने से एसिडोसिस होता है या एल्केलोसिस होता है? चाशनी खिलाने से बिल्कुल सही है, एसिडोसिस होता है। क्या होता है? एसिडोसिस। क्योंकि आपको पता है चाशनी कैसे बनती है, चाशनी बनती है शुगर से, चीनी से, यानी केन शुगर या हाँ, और चाशनी में कार्बोहाइड्रेट होता है, इसलिए लैक्टिक एसिड, इसके किण्वन से लैक्टिक एसिड का निर्माण होता है। अब लैक्टिक एसिड, एसिड बढ़ेगा तो क्या होएगा? एसिडोसिस, एसिडोसिस। हाँ, अगला प्रश्न बताएंगे, प्लेसेंटा खाने से, किसी पशु ने अपना प्लेसेंटा खा लिया प्रसव के बाद, तो उससे एसिडोसिस होगा या एल्केलोसिस होगा? अच्छी बात है भाई राखी मनीष, एल्केलोसिस होएगा। क्या होएगा? महेंद्र बिल्कुल सही है, एल्केलोसिस।
हाँ बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न, किसी गाय को बहुत ज्यादा मात्रा में बाटी, रोटी, अनाज खिला दिया तो उससे क्या होएगा? एसिडोसिस होएगा या एल्केलोसिस होएगा? बिल्कुल सही है, एसिडोसिस होएगा। हाँ भाई, आंत की रुकावट से मैं प्रश्न पूछ लेता हूं, आप बताएंगे। अगर मान लीजिए आंत में इस प्रकार से एक बंट लग गया, एक मरोड़ लग गई, तो इस प्रकार की जो आपको चित्र दिया गया है, एक घुमाव, इसको क्या बोलते हैं हम? इस रुकावट को क्या बोलते हैं? वोल्वुलस बोलते हैं। अगला प्रश्न बताएंगे, आंत मान लीजिए खुद में खुद इस प्रकार से धस गई, खुद में खुद धस गई, तो इस कंडीशन को क्या बोलेंगे? इसको टेलीस्कोपिंग या इंटुससेप्शन बोलेंगे। टेलीस्कोपिंग यानी आंत का दबाव से, प्रेशर से लचीले पाइप की तरह, दूर दूरबीन की तरह हो जाना क्या कहलाता है? टेलीस्कोपिंग। और तीसरा, अगर मान लीजिए आंत इस प्रकार से कहीं से आंत में रुकावट आ जाती है, कोई गांठ से या किसी किसी भी बाह्य संरचना से इस प्रकार से, हाँ, आंत का ल्यूमन जो है, ल्यूमन का मतलब होता है ये वाला एरिया, छेद, तो जैसे गांठ है इसके कारण आ गई तो इसको बोलते हैं स्ट्रेंगुलेशन। सभी का सही है, स्ट्रेंगुलेशन, स्ट्रेंगुलेशन बोलते हैं इसको। बिल्कुल सही है। ये आंत में तीन प्रकार से ये रुकावट हो जाती है, ये वोल्वुलस है, एक बंट लगना, और ये टेलीस्कोपिंग है, और ये है स्ट्रेंगुलेशन। स्ट्रेंगुलेशन का मतलब एक तरह से गला घोंटना। हाँ भाई, अगला प्रश्न बताएंगे आप। हाँ, कीटोसिस, कीटोसिस जो बीमारी होती है, इसमें हम उपचार के रूप में क्या दे सकते हैं? उपचार के रूप में हम क्या दे सकते हैं कीटोसिस? कौन सा? हाँ, प्रोपियोनिक। हाँ, कीटोसिस बीमारी में सिरका क्यों दे रहे हो भाई? सोडियम प्रोपियोनेट देंगे। सिरका क्यों देंगे कीटोसिस में? हाँ, sodium propionate, sodium propionate, sodium propionate क्यों देंगे? एसिडोसिस थोड़ी बोला है, वो एल्केलोसिस थोड़ी बोला है, एल्केलोसिस में देते हैं सिरका। हाँ भाई, सोडियम प्रोपियोनेट, क्योंकि आपको पता है सोडियम प्रोपियोनेट में क्या है? प्रोपियोनिक एसिड, और ये प्रोपियोनिक अम्ल जो है ये ग्लूकोज का निर्माण करता है। आपको पता है ग्लूकोज ही चाहिए, बस ग्लूकोज ही तो चाहिए कीटोसिस रोग में। कीटोसिस में कौन सा ऑक्सीडेशन होता है वसा का? जब ग्लूकोज की कमी होती है तो कौन सा ऑक्सीडेशन होता है?
बीटा ऑक्सीडेशन होता है। कौन सा ऑक्सीडेशन होता है? बीटा ऑक्सीडेशन, बिल्कुल सही है, बीटा ऑक्सीडेशन होता है, बिल्कुल बीटा ऑक्सीडेशन होता है कीटोसिस में। हाँ भाई, अगला बताएँगे आप। हाँ हाँ, कितने एमजी से कम आ, कैल्शियम की सांद्रता होने पर उसको हम मिल्क फीवर कहते हैं? मिल्क फीवर कितने एमजी पर डीएल से कम सांद्रता? बिल्कुल सात। सामान्य सांद्रता होती है कैल्शियम की 9 से 11 एमजी पर डीएल। सात से कम होने होने पर उसको बोलते हैं हम कीटोस, इसको बोलते हैं हम मिल्क फीवर बीमारी। सही है भाई महेंद्र। अगला प्रश्न है, ग्रास स्टेगर्स किस बीमारी को बोलते हैं? ग्रास स्टेगर्स किस बीमारी को बोलते हैं? ग्रास स्टेगर्स, बिल्कुल ग्रास स्टेगर्स मैग्नीशियम टिटेनी या टिटेनी, लैक्टेशन टिटेनी को बोलते हैं। सही है, हाइपोमैग्नीशियमिया हो जाता है, मैग्नीशियम की कमी हो जाती है। हाँ, इसको हाँ वीट पाश्चर डिजीज भी कहते हैं इसको, गेहूँ के चरागाह का रोग भी कहते हैं इसको। सही है भाई दिनेश। हाँ, अगला मैं पूछ रहा हूं आपसे, जो ये ग्रास टिटेनी होती है, ग्रास स्टेगर्स होती है, ये मैग्नीशियम की सांद्रता कितने से कम होने पर हो जाती है? मैग्नीशियम की सांद्रता कितनी होने पर ये ग्रास टिटेनी रोग होता है? 2.5 से कम होने पर, 2 2 2.5, हाँ भाई 1.7 2.5 एमजी, इसमें आप लोग काफी कंफ्यूजन हो। हाँ हाँ भाई, पहले हाँ ये 1.7 से कम होने पर क्या हो जाती है? लैक्टेशन टिटेनी या ग्रास स्टेगर्स बोलते हैं इसको, ग्रास स्टेगर्स हरी और कच्ची घास खाने से होता है ये। अगला बताएंगे आप, हाँ पशु द्वारा मिट्टी खाना क्या कहलाता है? मिट्टी खाना क्या कहलाता है? एक पाइका की फॉर्म होती है जियोफेजिया, जियोफेजिया। अस्थि खाना क्या कहलाता है? सभी का सही आ रहा है। अस्थि खाना क्या कहलाता है? बोन्स खाना, ऑस्टियोफेजिया, ऑस्टियोफेजिया कहलाता है। हाँ भाई, लोहे की वस्तुओं को चाटना क्या कहलाता है? लोहे की वस्तुओं को चाटना क्या कहलाता है? आयरन मॉर्गरिंग बोलते हैं, सही है। हाँ, घोड़े में स्टेबल वाइस पाई जाती है, जिसमें घोड़ा दीवारों को चाटता है, स्टेबल वाइस पाई जाती है घोड़े के अंदर।
हाँ भाई, आयरन मॉर्गनिंग जो मेटेलिक टेस्ट जब अच्छा लगने लग जाता है तो आयरन मॉर्गनिंग हो जाता है। तो बहुत अच्छे आपने आज जवाब दिए। अब थोड़ा जी के पूछ लूँ मैं, दो मिनट। हाँ, मेडिसिन शानदार है आपकी, कोई परेशानी नहीं है भाई मेडिसिन में आपको। मेरे हिसाब से अगर आप अच्छे से अगर क्वेश्चन को ढंग से वहाँ पर करके आएँगे तो आपको कोई समस्या नहीं आएगी। कुछ एक मेडिसिन हम जीके के प्रश्न ले लेते हैं, राजस्थान जीके। हाँ भाई, थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है? थेवा कला प्रतापगढ़ की। बताइए, उत्तरी भड़किवाड़ या जिसको बोलते हैं उत्तरी प्रहरी कौन से दुर्ग को कहते हैं? भटनेर दुर्ग। चांदी के गोले किस किले में दागे गए थे? चांदी के गोले चूरू वाले में। दारा शिकोह को किस दुर्ग में कैद किया गया था? कंकणबाड़ी में, अलवर, सही है। सुजान गंगा नहर किस दुर्ग के चारों ओर बहती है? लोहागढ़, लोहागढ़ फोर्ट। लोहागढ़ के किले को किसने बनवाया था? डीग के महलों का निर्माण किसने करवाया था? डीग के महलों का निर्माण बदन सिंह किसने करवाया था भाई? सूरजमल या बदन सिंह? बदन सिंह, बदन सिंह है। हाँ भाई, अगला प्रश्न बताएँगे आप। सैलानियों का स्वर्ग किसे कहते हैं? सैलानियों का स्वर्ग राजस्थान में उदयपुर को या माउंट आबू को? केवलादेव कैसे लिख रहे हो आप? अगला बताएँगे आप, मामा भांजा का मंदिर कहाँ है?
बारह ट्रू। नेक्स्ट प्रश्न बताएँगे आप। हाँ भाई, शक्कर बाबा पीर की दरगाह कहाँ है? शक्कर बाबा पीर की दरगाह। शक्कर बाबा पीर, बिल्कुल सही है। झुंझुनू। हाँ भाई, अगला आप बताएँगे लालगढ़ किला कहाँ है? लालगढ़, लालगढ़ महल या लाल लालगढ़ किला बीकानेर में। मुनव्वती कला, मुनव्वती कला किसको बोलते हैं? मुनव्वती कला कौन सी कला को बोलते हैं? उस्ता को, उस्ता कला को। हाँ भाई, अगला बताएँगे आप। राती घाटी के नाम से कौन सा जिला प्रसिद्ध है? राती घाटी, उनका घर या राती घाटी? सही है सभी का। हाँ भाई, राजस्थान का पंजाब किस जिले को कहा जाता है? राजस्थान का पंजाब, सांचौर, जालोर, बिल्कुल सांचौर। राजस्थान में सर्वाधिक अफीम की खेती कहाँ होती है? चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़। हाँ भाई, अगला प्रश्न बताएँगे आप। चित्रकूट दुर्ग या त्रिकूट दुर्ग और इस रणथंभौर के दुर्ग के जो आ, हाँ जो गेट है उसको क्या बोलते हैं? जो नौलखा दरवाजा। नौलखा बावड़ी कहाँ है? नौलखा बावड़ी कहाँ है? बूंदी। शिक्षा की नगरी किस जिले को कहते हैं? शिक्षा की नगरी कोटा। हाँ भाई, अगला प्रश्न बताएँगे। सबसे ज्यादा महिला साक्षरता किस जिले की है? झुंझुनू। राजस्थान का हृदय किस जिले को कहते हैं?
अजमेर। अजमेर। हाँ भाई, सही है। अगला बताइए, बीजासनी माता का मेला कहाँ लगता है? बीजासनी माता। बूंदी। हिला ख्याल कहाँ का प्रसिद्ध है? हिला ख्याल। हाँ दुष्यंत ने बताया भाई, दौसा में भी होता है बीजासनी। <laughs> हिला ख्याल, लाल सोट दौसा। हर्षद माता का मंदिर कहाँ है? नीलकंठ महादेव कहाँ कहाँ के प्रसिद्ध है नीलकंठ महादेव? अलवर। हरे कबूतर किसमें पाए जाते हैं? हरे कबूतर किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? हरे कबूतर। सरिस्का। और बताइए काजरी कहाँ है? Kajri, central arid zone research institute Kajri. Kajri Jodhpur. हाँ भाई, अगला प्रश्न बताएँगे आप। धान का कटोरा, अन्न का कटोरा गंगानगर। सबसे ज्यादा संतरे किस जिले में होते हैं राजस्थान में, या जिसको नागपुर भी कहा जाता है राजस्थान का? झालावाड़। घुसमेश्वर मंदिर का है? घुसमेश्वर महादेव, घुसमेश्वर महादेव। सवाई माधोपुर। क्या बात है, सवाई माधोपुर वाले सबसे पहले बता रहे हैं घुसमेश्वर महादेव। हाँ भाई, अगला बताएँगे। सावित्री माता का मंदिर कहाँ है? सावित्री। अजमेर में। बिल्कुल पुष्कर जाते हैं जो दिखाई देता है। अगला बताएँगे, हाँ, गांधी घाट कौन सी झील के किनारे है?
पुष्कर। हाँ भाई। हाँ, कौन सी झील का निर्माण आ, बैलों की याद में करवाया गया था? दो बैल थे जिनकी याद में। पिछोला, पिच्छू बंजारे ने, पिछोला। हाँ, अगला बताएँगे, नक्की झील कहाँ स्थित है? नक्की झील सिरोही यानी माउंट आबू, माउंट आबू। चंद्रावती सभ्यता, चंद्रावती सभ्यता किस जिले? सिरोही, सिरोही सही है भाई, सिरोही, सिरोही सही है। बताइए, हाँ, टिब्बी जो क्षेत्र है जहाँ से प्रवेश करती है घग्गर नदी, वो कौन से जिले में है? टिब्बी क्षेत्र। हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ सही है, हनुमानगढ़। हाँ चलो, हाँ बिल्कुल, अब कल करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपको, पढ़ो अच्छे से।